हेलो my dear students, नमस्कार मेरे सभी प्यारे विद्यार्थियों, मैं Rajesh sir SSC CGL Pinnacle coaching पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो आपने देखा था कि अपनी लास्ट क्लास में टॉपिक कंप्लीट हो गया था किसका, क्यूब एंड डाइस का। और बेटा क्यूब एंड डाइस के बाद आज अपना क्लास में स्टार्ट होगा एक न्यू टॉपिक, और नया टॉपिक कौन सा, sitting arrangement, बैठक व्यवस्था। और उस बैठक व्यवस्था की अगर बात की जाए तो सबसे पहले मैं आपको बेसिक पढ़ाऊंगा। बेसिक पढ़ाने के बाद अपन उसके क्वेश्चंस की बात करेंगे कि जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, जैसे बाकी सभी टॉपिकों में बेसिक पढ़ा था और then उसके बाद क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर रहे थे, ऐसे ही इस वाले टॉपिक में भी सबसे पहले मैं बेसिक की बात करूंगा कि यहाँ sitting arrangement में जो बैठक व्यवस्था होती है, उस बैठक व्यवस्था में बेटा कैसे क्वेश्चन आते हैं, कैसे उसकी शुरुआत करनी है। सबसे पहले यहाँ पर उन दो तीन बातों को अपन सीख लेते हैं और उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। आइए यहां देखें कि अपने पास सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि अपने पास एक तो होता है कुछ बच्चे या कुछ बंदे या कुछ इंसान जो भी है सिंगल लाइन में बैठेंगे ऐसे। एक टाइप का क्वेश्चन बनता है कि हमारे पास डबल लाइन में बैठेंगे, जो डबल लाइन में आमने सामने ऐसे फेस करके बैठेंगे, ये वाला ऐसे, ठीक है। एक अपने पास होता है सर सर्कल में बैठेंगे, सर्कल में कितने भी बंदे बैठ सकते हैं। आपके पास ऑक्टागन में बैठ सकते हैं, बैठ सकते हैं, अपने पास पेंटागन में बैठ सकते हैं, किसी में भी बैठा सकता है वो। लेकिन मोस्टली सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन आता है वो सिंगल लाइन से, डबल लाइन से या सर्कल से आता है। इनके बारे में सबसे पहले एक एक की बात कर लेते हैं कि इसमें अगर क्वेश्चन आता है तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, इसका लेफ्ट क्या होता है, राइट क्या होता है। एक एक बेसिक चीजें अपन सीखेंगे, उसके बाद आगे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगर यहां पर देखा जाए, सबसे पहले बात करूं मैं सिंगल लाइन की। सिंगल लाइन में यहां चेक करें कि जैसे ये सिंगल लाइन है और इसमें मैंने यहां कुछ बच्चों को, कुछ बंदों को, कुछ विद्यार्थियों को यहां बिठाया। मान ली इसका नाम ए है, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी हो गया, ई एफ और ये जी हो गया। टोटल आपने देखा कि सर सात बंदे हैं, सात मेंबर हो गए। और बेटा जब सेवन हो गए, सात हो गए ना, तो सात की बात करें सबसे पहले इसमें ये जो लाइन है, ये वाली आपकी कॉर्नर वाला एक ये लाइन का एंड रहा। ये लाइन का जो एंड होता है ये कौन सा एंड है, ये वाला जो एंड है यानी कि ये लास्ट वाला, ये कौन सा एंड है। तो सबसे पहले आप देखो कि अगर वो बंदे ऐसे फेस करके बैठे हैं, कहां पे, नॉर्थ में, और नॉर्थ में अगर फेस करके बैठे हैं तो ये वाला साइड जो आपका लेफ्ट होता है तो ये लाइन का भी लेफ्ट होगा, मतलब कि ये हमारे पास लेफ्ट हो गया। ये अपना राइट साइड है यानी कि राइट हैंड है, और ये कॉर्नर जो दिया हुआ है, ये वाला जो लाइन का एंड है, ये भी बेटा राइट हैंड ही माना जाएगा, ये राइट हैंड हो जाएगा। ये हमारे पास राइट हैंड है और ये हमारे पास लेफ्ट हैंड है, यानी कि ये बायां है और इसको क्या बोलेंगे, ये दायां बोलेंगे, ठीक है। ये बायां होगा, ये दायां होगा। अब लेफ्ट राइट बायां दायां जो है, इसमें अगर बात की जाए कि सर अगर लाइन का ये लेफ्ट है, ये लाइन का राइट है, किसी बंदे को काउंट करना हुआ, अगर इसमें से मान लीजिए मैं डी को काउंट करूं कि डी बताइए लेफ्ट कॉर्नर से डी किधर बैठा हुआ है, तो डी अगर ये बैठा हुआ है तो लेफ्ट कॉर्नर से बात बताना इसका, तो बेटा लेफ्ट से यहां से काउंट करेंगे और यहां से ये one two three fourth number पे आ जाएगा।
अगर डी की बात करें कि डी की राइट साइड से कौन सी पोजीशन होगी, तो बेटा डी में राइट से यहां से काउंट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे। आई बात समझ में? किसी बंदे को लेफ्ट साइड से काउंट करना हो या उसको राइट साइड से काउंट करना हो तो लेफ्ट से काउंट करेंगे तो इस साइड काउंट करते हुए चलेंगे, राइट से काउंट करेंगे तो इस साइड से काउंट करते हुए चलेंगे। लेकिन अगर उसने ये बोल दिया हमसे क्या कि आपसे बोला कि जो डी है इस डी के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे कौन है, अब डी के सेकंड लेफ्ट में अगर बात करोगे तो बेटा डी का फेस ऐसे है तो डी का ये वाला साइड कौन सा रहेगा, लेफ्ट रहेगा, ये वाला साइड कौन सा रहेगा, राइट रहेगा। अगर वो लाइन, दोनों में अंतर देख लेना क्या है, अगर वो लाइन की बात करेगा कि रो की बेटा रो से लाइन में लेफ्ट से काउंट करना है तो लेफ्ट से ऐसे काउंट करते हुए आओगे, लेकिन अगर किसी बंदे का दे रखा है कि इस बंदे के लेफ्ट में तो उसका लेफ्ट इधर जाएगा जो हमारा लेफ्ट है। दोनों में अंतर समझ में आया? अगर लाइन के लेफ्ट से बात करेगा काउंट करने की तो लेफ्ट से काउंट करते हुए राइट की तरफ जाएंगे, और अगर किसी इंसान के बारे में, किसी पर्सन के बारे में आप बात करोगे कि उसके लेफ्ट से काउंट करना है तो बेटा जहां वो बंदा बैठा हुआ है उसके लेफ्ट में ऐसे चलना है, फिर इसका राइट की बात करेगा तो ऐसे चलना पड़ेगा। तो ये लेफ्ट राइट समझ में आया, लाइन का लेफ्ट समझ में आया, किसी बंदे का लेफ्ट और राइट समझ में आया। आपका जो लेफ्ट और राइट है वही इनका लेफ्ट और राइट है, ठीक है, यानी कि बायां और दायां। पर आप ये कहोगे कि सर अभी आप लोग, आपने इनका सबका फेस नॉर्थ में दिया, उत्तर में दिया, इसलिए इनका फेस नॉर्थ में होने की वजह से इनका लेफ्ट राइट वो आया है जो हमारा लेफ्ट राइट है। अगर बाय चांस इनका फेस हो जाता नीचे, अगर बाय चांस इनका फेस हो जाता नीचे मतलब साउथ में, या हो जाता ईस्ट में, या हो जाता वेस्ट में, तो आप अगर सोचोगे कि इनका फेस अगर सर साउथ में हुआ नीचे, ऐसे ऐसे फेस होने का मतलब है कि अब जो यहां ए बैठा हुआ है, बी, सी और ये डी बैठा हुआ है, नीचे फेस हो गया तो अब बी का लेफ्ट बदल गया, अब बी का लेफ्ट में ए नहीं रहा, अब बी के लेफ्ट में कौन हो गया, सी। अब जब ऐसी कंडीशन आती है तो या तो आप ऐसा करोगे कि खुद को टेढ़ा हो करके देखोगे कि यहां हमारे पास अब इनका फेस नीचे है तो मैं मतलब थोड़ा सा ऐसा एज्यूम करूंगा ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया ऐसे, या फिर आप अपनी नोटबुक को ऐसे चेंज करने की कोशिश करोगे। तो यहां ना नोटबुक को चेंज करना है ना ही खुद को चेंज करना है। आपको क्या याद रखना है कि अगर उसने सभी बंदों का फेस वन डायरेक्शन में दिया है, जितने भी बच्चे हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अगर उसने सबका फेस वन डायरेक्शन में दिया है, सिंगल डायरेक्शन में दिया है, अब चाहे वो डायरेक्शन नॉर्थ हो या वो डायरेक्शन साउथ हो या अपने पास ईस्ट हो या वेस्ट हो, इन चारों डायरेक्शन में से किसी भी दिशा में उनका फेस दिया हो, चारों में से किसी भी डायरेक्शन में उसका फेस दिया हो, आपको हमेशा उन बच्चों का फेस मानना है नॉर्थ में, हमेशा उन बंदों का फेस नॉर्थ मानना है जिनको बिठाना है लाइन में।
समझ में आया मैंने क्या बोला? क्वेश्चन ने चाहे भले ही साउथ में दे रखा हो कि साउथ में सबका फेस है या सबका ईस्ट में फेस है, सबका वेस्ट में फेस है, तो भी आपको कहां मानना है? नॉर्थ में फेस मानना है उसका। नॉर्थ में मान के क्यों करेंगे कि जब हम इनका फेस नॉर्थ में करते हैं तो हमारा जो लेफ्ट होता है वही इसका लेफ्ट होगा और हमारा जो राइट होता है वही इसका राइट होगा। तो लेफ्ट राइट सेम वही होगा जो हमारा है, जो हम हैं। लेकिन अगर सवाल में ऐसा हुआ ना कि आठ बंदे हैं जिनमें से कुछ का फेस साउथ में है, कुछ का फेस नॉर्थ में है, अगर कुछ का फेस साउथ कुछ का नॉर्थ में दे रखा है तो उसमें आप सभी का फेस एक साइड नॉर्थ नहीं मान सकते, उसमें तो नॉर्थ और साउथ दोनों मानना पड़ेगा। ये वाली कंडीशन अपन कब अपना सकते हैं? जब हमारे पास सवाल ने सभी बंदों का, सभी बच्चों का, सभी विद्यार्थियों का फेस एक साइड में दिया हो, एक डायरेक्शन में दिया हो, चाहे वो डायरेक्शन साउथ में हो या नॉर्थ में हो या ईस्ट में हो या वेस्ट में, आपको हमेशा उसको नॉर्थ में मानना है अगर सबका फेस वन डायरेक्शन में, सिंगल डायरेक्शन में है तो। आई बात समझ में? वन डायरेक्शन में मानने से, सिंगल डायरेक्शन में से नॉर्थ में मानने से क्या होगा, हमें उसका लेफ्ट राइट इजीली आराम से पता लग जाएगा। एक बात क्लियर हो चुकी है कि अपने पास सबका फेस, जितने भी स्टूडेंट्स होंगे, जितने भी बच्चे होंगे, सबका फेस कहां मानना है कि सर नॉर्थ में मानना है। समझ में आया? चाहे कोई सी भी डायरेक्शन दे रखी हो, सवाल आंसर जो निकलेगा वो बिल्कुल सही निकलेगा। अब सुनिए, सिंगल लाइन में जब आपने बताया कि सर ये जो ए है, ये वाला कॉर्नर जहां ए बैठा हुआ है, ये लाइन का लेफ्ट एंड है, ये जो जी बैठा हुआ है ये लाइन का राइट एंड है। लेफ्ट से काउंट करेगा तो ऐसे चलेंगे, लाइन के राइट से काउंट करवाएगा तो ऐसे चलेंगे। किसी पर्टिकुलर बंदे इंसान की बात करेगा तो उसका लेफ्ट वो होगा, इधर चलेंगे, राइट होगा तो इधर की बात चलेंगे। आई बात समझ में? इतना हो गया। अच्छा, सिंगल लाइन में और क्या क्या हो सकता है कि अगर हमने जैसे ये जो सिंगल लाइन थी, इसमें जब इन बच्चों को ऐसे बिठाया था, जो आपके पास ये ए था, ये बी हो गया, ये सी डी और ये ई हो गया, ये एफ हो गया, ठीक है। अब सभी को जब आपने बिठाया था तो इनके लेफ्ट राइट में एक बात ये याद रखना, अगर उसने ये बोला कि डी के लेफ्ट में तीसरे नंबर पे कौन है, तो बेटा डी को काउंट नहीं करेंगे। क्या बोला? अगर उसने ये बोला डी के लेफ्ट में तीसरे नंबर पे, थर्ड नंबर पे कौन है, थर्ड पोजीशन किसकी है, तो अब इस डी को काउंट नहीं करेंगे, यहां से स्टार्ट करेंगे वन टू थ्री। लेकिन अगर उसने लाइन का बोला ना, लाइन का क्या बोला कि इस रो में, इस लाइन में राइट एंड से थर्ड नंबर पे कौन है, राइट एंड से थर्ड पे, तो बेटा अब इसको काउंट करना पड़ेगा। अगर राइट एंड से थर्ड पे बोला है तो अब इसको काउंट करना पड़ेगा वन टू और ये थ्री। अगर किसी बंदे की बोल रहा है कि उसके लेफ्ट और राइट में कौन है तो उसको काउंट नहीं करेंगे, और अगर लाइन के कॉर्नर की बात करेगा, एंड की बात करेगा तो उसको काउंट करेंगे। सिंगल लाइन समझ में आई है कि सिंगल लाइन हमारे पास हो गया, ठीक है। उसके बाद डबल लाइन की बात आती है। डबल लाइन में सुनो क्या होगा।
कि हमारे पास ये डबल लाइन की हो गई। अब डबल लाइन में तो आप ऐसे लाइनें बनाओगे कि ये लाइन आमने सामने फेस करके बैठे हैं तो ये आमने सामने ऐसे फेस करके बैठ गए। अच्छा एक बात और याद रखना, क्या जब भी हमारे पास sitting arrangement में सिंगल लाइन का क्वेश्चन आता है तो सिंगल लाइन में आप कभी भी ऐसी लाइन नहीं बनाओगे। ये बहुत मेन बात है, कभी भी ऐसे लाइन, और अगर आठ बंदे हैं तो आप ऐसे मार्क बिल्कुल भी नहीं करोगे, ठीक है। टाइम वेस्ट नहीं करना, ऐसे मार्क नहीं करना। उसके पीछे रीजन भी है। अगर मान लो मैंने सवाल शुरू करना करना शुरू किया और सवाल में अगर मैंने आपको ऐसे बोला ना कि ए बी के लेफ्ट में है, तो आप सोचोगे ए बी के लेफ्ट में लाइन पढ़ लिए। अब ए और बी को कहां बिठाओगे? आप कुछ बच्चे बिठाएंगे कि ए इधर बिठा दिया, बी इधर बिठा दिया, या कुछ बच्चे बीच में से बिठा लेंगे। अब अगर मैंने इसको यहां बिठा दिया कि ए बी के लेफ्ट में है और अगली लाइन में ऐसा बोल दिया कि सी ए के लेफ्ट में है, सी ए के लेफ्ट में, तो बेटा आप यहां से अब ए और बी को कैंसिल करोगे, काटोगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है यहां तो सी आएगा, फिर यहां ए आएगा, फिर बी आएगा। तो ऐसी कंडीशन जब आ जाती है, काटने की नौबत आ जाती है, तो काटने की नौबत हमको लानी नहीं है। तो क्या करना है बेटा, ये लाइन हमको नहीं खींचनी, चाहे कितने भी बंदे हो। आपको बस इतना याद रखना है कि जो हमारे पास नोटबुक होती है जिसमें अपन सॉल्व कर रहे हैं, उसमें जो ऐसे सिंगल लाइनें लिखी हुई होती है, मतलब बनी हुई जो होती है, उसी में थोड़ा अंदाजा ऐसा रखना कि बस सिंगल लाइन में रख रहा हूं मैं, कि आप कैसे बोल ले सवाल, ए बी के लेफ्ट में है और जो ए है वो सी के राइट में है। अब इसको कहीं भी बैठा दे, कैसे भी बैठा दे, हम बिना ऐसे मार्क के उसको आराम से बिठा सकते हैं। इससे क्या होगा, टाइम बचेगा। दूसरा क्या होगा, सवाल में गलती होने के चांस बहुत कम रहते हैं, काटा पीटी नहीं होगी, ठीक है। सिंगल लाइन में आपको लाइन नहीं खींचनी है, लाइन बिल्कुल भी नहीं बनानी है, बिना लाइन बनाए सीधा आंसर निकालेंगे। सेकंड दो नंबर वाला देख लो कि अगर हमारे पास दो लाइनें दी हुई है तो बेटा दो लाइनों वाले में भी अगर छह बंदे हैं, केवल सिक्स पर्सन है, तो आपको लाइन खींचनी है दोनों। और अगर छह से ज्यादा होते हैं तो बिल्कुल लाइन नहीं खींचनी। छह से ज्यादा अगर आठ बंदे हुए, दस बंदे हुए, बारह बंदे हुए और दो लाइनों में बैठे हुए, आमने सामने फेस है दोनों का, तो हमें वहां पर लाइन नहीं खींचनी। केवल इतना सा एरो लगाना है कि ऊपर वालों का फेस नीचे है, नीचे वालों का फेस ऊपर है, बस इतनी सी बात करनी है। बाकी इनको इधर की साइड बिठाओ या इन, इनको इधर की साइड बिठाओ, कहीं भी बिठा सकते हो, ठीक है। हाँ, अब हमारे पास जब सेकंड वाला यानी कि दो लाइन का आया, अब दो लाइन में मैं एक छोटा सा सवाल बनाऊं आपके पास कि यहां हमारे पास ए से लेकर के और एफ तक छह लोग बैठे हुए हैं, ए से लेकर एफ तक छह लोग बैठे हुए हैं। इसमें से एक बात आपसे ये बोली है कि जो हमारे पास बी है ना, क्वेश्चन है कि जो हमारे पास बी है वो लाइन के पंक्ति के किसी भी आ, मतलब किसमें एंड पर नहीं है। जो हमारे पास बी हो गया ये लाइन के किसी भी एंड पर नहीं है। अब बेटा लाइन के एंड की बात करें तो ये वाला लाइन का एंड है, ये वाला और ये और ये, ये चारों लाइन के कॉर्नर है, एंड है। और कहां नहीं बैठेगा, ये बी नहीं बैठेगा सर इन एंड पर। अब बेटा जब ये बी इधर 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 चार जगह नहीं बैठेगा तो हमारे पास या तो बी इधर बैठेगा और या बी इधर बैठेगा।
अगर बी इधर बैठा है तो बेटा इसका ये कौन सी साइड है, लेफ्ट हैंड साइड, और इसकी ये वाली कौन सी साइड है, राइट हैंड साइड है। अगर बी को नीचे बिठाया तो ये बी का लेफ्ट है और ये बी का राइट है। आई बात समझ में? बी किसी भी पंक्ति के कोने पर नहीं है। आगे क्या बोला है, आगे बोला है कि जो हमारे पास सर सी है ना वो बी के सेकंड लेफ्ट में है। जो हमारे पास सी है वो बी के सेकंड लेफ्ट में है। अब आप सोचोगे सर बी के सेकंड लेफ्ट में हो ही नहीं सकता, तो ये सी सॉरी बी के सेकंड लेफ्ट में नहीं हो सकता। जो हमारे पास सी था वो ए के सेकंड लेफ्ट में, सॉरी किसके, ए के सेकंड लेफ्ट में है। अब बेटा ए के सेकंड लेफ्ट का मतलब मैं यहां सी को बिठा सकता हूं और यहां कौन आ जाएगा, ए, क्योंकि ए का फर्स्ट लेफ्ट में कौन बैठा है, बी, और सेकंड लेफ्ट में कौन बैठ जाएगा, सी। तो ए ये दिखाई दे रहा है, ए का फर्स्ट लेफ्ट सेकंड लेफ्ट, तो ए का सेकंड लेफ्ट हो जाएगा सी। ये बात कंप्लीट हो गई है कि सी है जो ए के सेकंड लेफ्ट में बैठा हुआ है। उसके बाद अगली लाइन में आपसे ये बोल सकता है कि जो हमारे पास एक है बंदा ई, जो ई है वो ई बैठा हुआ है सी के डायगोनल पे, ई सी के डायगोनल पे है तो विकर्ण, तो सी का विकर्ण सी का डायगोनल यहां हो जाएगा और यहां बैठ गया ई। अभी बी का कंफर्म नहीं हुआ, ऊपर बैठेगा या नीचे, लेकिन इसी लाइन में वो ऐसे दे देगा कि एंड वो ई का नेबर नहीं है, ई का पड़ोसी नहीं है। कौन नहीं है, ई का पड़ोसी बी नहीं है। तो बेटा इसका मतलब यहां से बी हट जाएगा, बी नीचे बैठ जाएगा। ठीक है, आगे और क्या बोला हुआ है, अपने पास बोला हुआ है कि एफ लाइन के किसी एंड पर है, तो बेटा एफ लाइन के एंड पर है तो ये वाला एंड भर गया, ये वाला कंप्लीट हो गया, ये वाला कंप्लीट हो गया, तो यहां एक बच रहा है तो ये एफ हो जाएगा बस। बाकी जो बंदा बचा अपने पास ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, कौन बचा, डी बचा, तो डी बीच में आ जाएगा। अब सवाल में जो पूछा है जैसे पूछा है आराम से निकाल लेंगे अपन। आई बात समझ में? सिंगल लाइन का समझ आ गया था कि सर सिंगल लाइन में हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना, लाइन भी नहीं बनानी, सबका फेस किसी भी डायरेक्शन में दे रखा हो सबका नॉर्थ में रखना है, एक साथ रखना है। अगर कुछ का नॉर्थ में कुछ का साउथ में है तो इसका मतलब क्या हुआ, जब तो हमें नॉर्थ और साउथ में रखना पड़ेगा और लाइन बिल्कुल नहीं खींचनी है। डबल लाइन की बात कर रहा था, सवाल जैसे जैसे बोलता जाएगा बस वैसे वैसे उस अकॉर्डिंग अपन रखते जाएंगे। जिन चीजों का कंफर्म नहीं पता होता उसको अपन साइड में रख लेंगे कि ये लाइन साइड में रखी हुई है, बाद में इसको सेट करेंगे। और जिस जिसका पता होता है सबसे पहले उसको रख देंगे, सेट कर देंगे, जमा देंगे। फर्स्ट लाइन हो गई, सेकंड लाइन का हो गया। अच्छा, उसके बाद हमारे पास होता है यहां पर जैसे मेनली सर्कल का, सर्कल के यहां से क्वेश्चन ज्यादा आ जाते हैं अपने पास। सर्कल, ये सर्कल हो गया। अब बेटा सर्कल की भी आप लोग ध्यान रखना, हमारे पास सर्कल में कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि सर्कल बनाने के बाद एक तो थोड़ा सा छोटा बनाएंगे, और छोटा नहीं बनाना, बिल्कुल साफ साफ जिसमें दिखाई दे तो थोड़ा बड़ा सर्कल बनाना। और जैसे मैंने इसमें बोला ना यहाँ पे कि चार लोग हैं, मान लीजिए फोर पीपल है, चार पर्सन है और एक सर्कल में बैठे हुए हैं, तो कुछ बच्चों की आदत होती है कि इन चार बच्चों को जब बिठाते हैं, जैसे जैसे सवाल में बोला है उसको वापस ऐसे बिठा देंगे, ये लो कि यहाँ चारों को बिठा दिया आपस में, जैसे लेफ्ट राइट बोला। अब चारों को आपने बिठाया, ये ए हो गया, ये बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, सर्कल में बिठा दिया।
अब आपसे क्वेश्चन ने पूछ लिया कि बताइए कि बी के सामने कौन बैठा हुआ है, तो बेटा बी के सामने देखोगे खाली जगह कोई नहीं बैठा हुआ, तो आपको सोचोगे सवाल ही गलत है। लेकिन यहां प्यारे बच्चों आपको ऐसे नहीं करना है कि अगर चार बंदे दिए हुए हैं तो नीचे नहीं बैठाना उनको। सबसे पहले अगर चार बंदे दिए हुए हैं ना, फोर पर्सन है, तो आपको एक दो तीन चार, चारों डायरेक्शन में बिठाना है उसको। अगर पांच दिया हुआ है तो पांचवें को आप इनमें से कहीं बिठा दीजिए, मैंने यहां बिठा दिया। लेकिन अगर छह बंदे दिए हुए हैं ना तो सिक्स वाले बंदे को इस पांचवें के सामने बिठाना पड़ेगा, तो यहां पांच के सामने छह बिठा दिया। अगर सात बंदे दिए हुए हैं किसी सर्कल में तो इन दोनों जगह में से इसमें और इसमें से किसी भी एक जगह बिठा दीजिए। आप कहोगे मैंने सातवां बंदा इधर बिठाया, लेकिन अगर एट पर्सन दिए हुए हैं तो आठवें बंदे को सातवें के सामने बिठाओगे और ये यहां पे आठ बैठ जाएंगे। अब मैंने यहां आठों को बिठा दिया, जिनके मैंने नाम भी लिख दिए कि ये ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, ये डी है अपने पास, ये ई है, ये एफ है और ये जी है और ये कौन है, एच आ गया। आई बात समझ में? अब जैसे मैंने इन सबको बिठाया और क्वेश्चन ने ये और बोल रखा है कि इन सभी का जो फेस है ना, इन सभी का फेस सेंटर में है। जो अपने पास सर्कल है उस सर्कल के इस सेंटर की साइड इनका फेस है, ठीक है। अब जैसे सर्कल के साइड फेस है तो इनका लेफ्ट राइट भी आप चेक कर लोगे, और अपने पास लेफ्ट राइट जब चेक करोगे तो बेटा ए है, ए ऐसे बैठा हुआ है, तो ए का ये कौन सा हिस्सा होगा, आप बोलोगे सर ये लेफ्ट होगा। ए की ये वाली कौन सी साइड होगी कि हमारे पास राइट हो गई। ऐसे ही जब एच की बात करोगे तो एच का लेफ्ट कहां जाएगा, आपने कहा ऊपर की साइड, इसका राइट नीचे होगा। जी का ऊपर ये कौन होगा, लेफ्ट होगा, ये राइट होगा। एफ का ऊपर की साइड कौन होगा, लेफ्ट और राइट। लेकिन जो ई बैठा हुआ है ये नीचे की साइड फेस कर रखा है, तो इस ई का जो लेफ्ट होगा ना वो इधर की साइड नहीं आएगा क्योंकि उसका फेस ऐसे है, तो बेटा ई का जो फेस नीचे है साउथ में, तो यहां इसका लेफ्ट हो जाएगा और ये कौन हो जाएगा, राइट होगा। अब डी का भी बेटा नीचे की साइड ये लेफ्ट होगा और ये राइट होगा, ऐसे सी का ये लेफ्ट हो जाएगा, ये राइट होगा, और बेटा बी का ये लेफ्ट और ये राइट। विशेष ध्यान रखना इन दो तीन बंदों का, एक का और इसका, इसका और इसका भी, कि लेफ्ट राइट इनका कहां होता है। जो बंदा ऐसे बैठा हुआ है उसका वही लेफ्ट होगा जो आपका लेफ्ट है, लेकिन जो अपोजिट में बैठा हुआ है जिसका फेस साउथ में है तो बेटा उसका वो लेफ्ट होगा जो आपका राइट है, यानी कि उल्टा होगा। समझ में आ गया, लेफ्ट राइट समझ में आया। अब इसमें आपसे कुछ भी तो पूछ सकता है, कुछ भी बैठाने को बैठा सकता है। मान लीजिए मैंने आप लोगों से इसमें कहा कि जैसे क्वेश्चन मैं आपको दूं कि ए के सेकंड लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, ये जो ए है इसके बाएं दूसरा कौन बैठा हुआ है, तो बेटा ए का सेकंड लेफ्ट, तो पहला लेफ्ट तो हो गया एच और सेकंड लेफ्ट कौन हो गया जी। अगर मैं आपसे कहूं कि ए के सामने कौन बैठा हुआ है तो आप बोलोगे सर ई बैठा हुआ है। अगर मैं आपसे पूछूं कि ए किन किन के बीच में बैठा हुआ है, पड़ोसी किस किस का है, तो बेटा ये नेबर है एच और बी का, यानी बी और एच का।
आपसे मैंने कहा ए के थर्ड राइट में कौन है, ए के तीसरे दाएं कौन है, तो बेटा ए ये रहा, इसका फर्स्ट राइट, सेकंड राइट और थर्ड राइट डी हो जाएगा। आई बात समझ में? आपसे क्वेश्चन कुछ भी बोले हम आराम से जमा सकते हैं। ये तो मैंने ए बी सी डी आपने आपने डायरेक्ट जमा दिया कि मैंने ऐसी ऐसी जगह बिठाया, लेकिन अगर हमारे पास एग्जाम में जैसे क्वेश्चन आएगा सर्कल का और यहां मान लीजिए एट परसेंट वो बिठाना चाह रहा है, आठ बंदे हैं, अब उनको सुनो भाई, सवाल की जो स्टार्टिंग की लाइन होती है यानी कि जहां से क्वेश्चन शुरुआत करेगा बैठाने का कि ऐसे ऐसे ये लेफ्ट राइट बैठा हुआ है, तो आप सबसे पहले इस वाले बंदे से बैठाना शुरू करोगे, इस वाले से। क्यों? बैठा तो किसी से भी सकते हो, आप बुक में चेक करोगे या किसी एक्सरसाइज में चेक करोगे तो वहां आपको किसी बंदे को कहीं भी बिठा देगा, उससे कोई लेना देना नहीं है, आंसर सही आएगा, बिल्कुल सही आता है। लेकिन मैं क्यों बोल रहा हूं कि यहां से शुरुआत करो बेटा, यहां से शुरुआत करने से क्या होगा, हम इससे सवाल जल्दी होगा। उसके पीछे रीजन क्या है, क्योंकि इस बंदे का लेफ्ट राइट हमें कंफर्म पता है, इसमें चेक करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका लेफ्ट वो होगा जो हमारा लेफ्ट है, इसका राइट वो होगा जो अपना राइट है। तो लेफ्ट और राइट दोनों के दोनों वही होंगे जो हमारे हैं। इसलिए अगर मैंने मान लीजिए उसने लाइन ने ये बोला ना कि ए जो है वो बी के थर्ड लेफ्ट में है, ए जो है वो बी के थर्ड लेफ्ट में है, तो बेटा मैंने यहां बिठा दिया मान लीजिए बी, अब बी का लेफ्ट चलना है थर्ड, एक दो तीन, तो यहां कौन आ जाएगा ए। ऐसे बिठाते जाएंगे नीचे से। अगर किसी बच्चे ने बी को यहां बिठाया, यहां बिठाया, यहां कहीं भी बिठा दो, आंसर आएगा, बिल्कुल आएगा। लेकिन मैं नीचे की क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि सबसे जल्दी क्वेश्चन सॉल्व होता है और गलती होने के चांस कम रहते हैं। आ रहा है कुछ समझ में कि जब सर्कल का क्वेश्चन होता है तो शुरुआत नीचे से करनी है, सिंगल लाइन का होता है तो लाइन नहीं बनानी है, डबल लाइन का होगा तो छह बंदे हैं तो छह बंदे तक तो लाइन बनानी है, और उसके बाद छह से आठ हुए या दस हुए बारह हुए तो कोई लाइन नहीं खींचनी, सीधे एरो लगाओगे ऊपर नीचे का जमा दोगे। सर्कल में बात करोगे सबसे पहले इसमें लोग जमाने हैं, आपको एक सर्कल बनाना है, जितने बोला है पांच बोला है तो पांच छह सात जो भी बोला है सबसे पहले डॉट डॉट ऐसे लिखने, और डॉट लिखने के बाद पता लग गया कि हाँ हमारे पास ये हो जाएगा। कुछ बच्चों की आदतें अलग से होती है, वो अपनी अपनी होती है कि जैसे अगर चार बंदे दिए हुए हैं तो ऐसे क्रॉस कर लेता है, अगर चार बंदे दिए हुए हैं तो वो ऐसे कर लेता है, छह दिए हुए हैं तो ऐसे कर लेता है, आठ दिए हुए हैं तो ऐसे कर लेता है, ऐसे बिठा लेता है। वो ठीक है, ऐसे भी बना, बैठा सकते हो या फिर सर्कल भी बना सकते हो, ठीक है भाई। हाँ, उसके बाद आपने देखा सर्किल भी हो गया। अब यहां पर पंचभुज भी हो सकता है, षटभुज भी हो सकता है, अष्टभुज भी हो सकता है, उससे कोई मतलब इतना खास नहीं है। बट बेटा फिर भी एक चीज आपने याद रखना कि हमारे पास अगर कुछ में बेटा ये भी होगा, एक स्क्वायर में भी बिठाएगा आपको, स्क्वायर में बिठाएगा तो यहां कुछ का तो रख देगा कि साइडों पर बैठे हुए, भुजा पर बैठे हुए, और कुछ बेटा कॉर्नर पर बैठा हुआ है तो ये कॉर्नर पे ऐसे बिठा देगा। लेकिन एक बात याद रखना, सर्कल वाला क्वेश्चन हो या हमारे पास लाइन वाला क्वेश्चन हो, अब या अपने पास स्क्वायर या रेक्टेंगल वाला क्वेश्चन हो, तो एसएससी के जो अंदर है उसमें इतना लेवल नहीं है sitting arrangement का, लेकिन अगर बैंकिंग साइड जाओगे तो वहां बहुत खतरनाक तरीके से इनको घुमा फिरा के, कुछ का फेस अंदर कुछ का बाहर, इतना तो एसएससी में पूछ लेगा। लेकिन वहां तीन चार चीजें हो जाती है कि ये बैठे तो है ही, कहीं जा भी रहे होंगे, कुछ खा भी रहे होंगे, किसी गाड़ी से भी जा रहे होंगे, तो वहां तीन चार चीजें एक पजल जैसा सवाल हो जाता है। लेकिन हमारे एसएससी में पजल आती नहीं है, और नहीं आती है तो ये नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, और नॉर्मल में सिर्फ थोड़ा सा अगर एडवांस बनाएगा तो ऐसा बना सकता है कि सर्किल में मान लीजिए पांच बंदे हैं, एक हो गया, दो, तीन, चार, पांच, इन पांच में से किन्हीं भी दो का फेस तो बाहर है, आउट ऑफ सेंटर है, और तीन का अंदर है। अब किन का अंदर है किन का बाहर है वो नहीं देगा, और उसके अकॉर्डिंग कुछ सवाल में लाइनें दे देगा जिससे पता करना होगा। ऐसे ही स्क्वायर की बात करें तो बेटा स्क्वायर में जैसे मैंने सबका फेस आपका सेंटर में दिया, लेकिन ये ऐसा भी हो सकता है एग्जामिनर कि जो हमारे पास साइड में भुजा पर बैठे हुए हैं ना, उनका फेस तो सभी का है सेंटर की साइड, और जो कॉर्नर में बैठे हुए हैं उन सभी का फेस है आउट ऑफ सेंटर, यानी कि बाहर की ओर। ये लो, ये ऐसे भी दिमाग लगवा सकता है। ये तब आते हैं क्वेश्चन जब लगता है ना कि सर sitting arrangement में अच्छा लेवल पूछा था कि कुछ का फेस अंदर कुछ का बाहर होता है। जब कुछ का फेस अंदर कुछ का बाहर होता है, इसको जल्दी सॉल्व करने के लिए आपको सिर्फ एक काम करना होगा कि अगर सर्कल वाले में से आया, अगर हमारे पास सर्कल वाले में आया कि कुछ का फेस अंदर कुछ का बाहर है, तो आपको दो सर्कल बना लेने हैं, दो सर्कल। और दो सर्कल बनाने के बाद एक में तो उसका फेस अंदर रखना जिसका पता ही नहीं है, और एक में उसका बाहर रखना, तो क्या पता अंदर से हो या बाहर से। अगर आप एक सर्कल में ही आप आ, मतलब करते जाओगे तो उसको काटते जाओगे काटते जाओगे फिर काटोगे, नहीं होगा। रीजन क्या है कि जब हमने जैसे मान लीजिए सर्कल है और उसमें फेस अंदर रख लिया सभी का, और आपसे अंदर से मैंने सवाल किया, लगभग आधा कर लिया, उसके बाद पता लगा कि उसका फेस बाहर आता, और फिर उसका फेस बाहर करेंगे तो टाइम भी वेस्ट होगा, टाइम वेस्ट के साथ साथ क्वेश्चन पजल भी बन सकता है, उसमें उलझ भी सकते हैं। इसलिए आपको क्या करना है याद रखना, अगर सवाल आता है दोनों आ, मतलब फेस का, कौन सा, एक सेंटर के साइड फेस, एक सेंटर से बाहर के साइड वाला फेस, तो उसमें आपको दो चीजें बनानी है। स्क्वायर की बात करेगा तो स्क्वायर भी दो बनाना है, सर्कल की बात करेगा तो सर्कल भी दो बनाना है, रेक्टेंगल की बात करेगा तो रेक्टेंगल भी आपको दो ही बनाने, आयत भी दो ही बनाने। आई बात समझ में? ओके। अब आगे अगर अपन और भी बात करें इसमें छोटी छोटी चीजें कि हमारे पास देखो जैसे षटभुजाकार होता है अपने पास या ऑक्टेगन होता है, तो इसमें क्या होगा, ज्यादा कुछ खास बड़ी बातें नहीं है, सिर्फ उनके अपोजिट की याद रखना। अगर जैसे मैंने यहां।
आपके पास ये बना दिया, ठीक है, षटभुजाकार। इसमें ये अपने पास कॉर्नर है, ये कॉर्नर है, ये कॉर्नर है, कॉर्नर। कॉर्नर में मैंने यहाँ पे आपके पास लिखा ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी हो गया, ई हो गया, एफ हो गया। इसमें सिर्फ मैं आप लोगों से इतना पूछ रहा हूं, क्या आप इसमें से ये बता सकते हो कौन किसका अपोजिट है, कौन किसके विपरीत है? तो आप बोलोगे सर ए के विपरीत डी हो गया, एफ के विपरीत बी हो गया, ई के विपरीत सी हो गया, अपोजिट में ऐसे बोलोगे शायद। लेकिन बेटा अपोजिट का मतलब ये होगा कि जब कोई बंदे, जब कोई लोग किसी भी टेबल के चारों तरफ बैठते हैं, चाहे वो कैसी भी टेबल हो, और उस टेबल के चारों तरफ बैठने के बाद सभी का फेस, सभी का फेस टेबल के सेंटर की साइड होता है, सभी का फेस टेबल के कोई एक बिंदु से गुजरेगा, सबका एक सेंटर की साइड होगा। तो आपको ये बताइए कि इसमें कौन किसके अपोजिट होगा। एक बात आपकी सही है कि सर ए के अपोजिट डी हो गया, बिल्कुल ठीक है भाई, लेकिन एफ का अपोजिट बी से होगा तो बेटा ऐसे लाइन बनेगी, ई का सी से होगा तो ऐसे लाइन बनेगी, तो सबका फेस सेंटर में थोड़ी हुआ, और किसी एक सेंटर में बनाने के लिए याद रखना एफ का अपोजिट ये होगा और बी का अपोजिट ये होगा। अब देखो ये सेंटर में आ गया, सारे के सारे इसी सेंटर को देखेंगे, तो ये अपोजिट का ध्यान रखना, ये विपरीत होते हैं एक दूसरे के। ऐसे अगर हमारे पास यहां आप बात करोगे कि जैसे आठ भुज हो गया, ठीक है, और अष्टभुज की अगर बात करेंगे कि सर अष्टभुज में कैसे करना है, तो देखिए इसमें सबसे पहले ये देखें कि यहां मान लीजिए कोना था, ये कॉर्नर जो हमारे पास दिए हुए हैं, इस कॉर्नर में देखें कि कौन ए है कौन बी है, तो मैंने यहाँ ए डाला, ये बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ये ई है, ये एफ है और ये जी है और ये एच है, आठ हो गया। अपोजिट क्या है? अपोजिट बेटा इसका अपोजिट ये होगा, ठीक है, इसका अपोजिट ये होगा, इसका अपोजिट ये हो जाएगा और इसका अपोजिट ये हो जाएगा। सारे के सारे इस वाले एक कॉर्नर से गुजरेंगे, ये मतलब एक सेंटर से। ये अपोजिट के इनमें ध्यान रखना बस, बाकी आगे अपन सारा कुछ पढ़ लेंगे। एग्जाम में एसएससी में सबसे पहले बात करेंगे, ज्यादातर सवाल किसका आता है? एक तो आता है बेटा सिंगल लाइन का, एक आता है हमारे पास सर्कल का। तो सिंगल लाइन और सर्कल से क्वेश्चन ज्यादा पूछते हैं। तो हम क्या करेंगे, जैसे उसने पूछा हुआ है, जिस लाइन से पूछा हुआ है उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। दूसरी बात, इसमें एक बात और भी याद रखना, वैसे तो मैं आपको ब्लड रिलेशन में वो समझा चुका हूं, ब्लड रिलेशन में वो कैसी, अगर आपसे किसी ने ये बोला, जैसे फोर लाइन किसी भी एग्जांपल मतलब लाइन में ऐसा बोल दिया A is four to the left end, यानी कि ए जो है वो बी के लेफ्ट हैंड से फोर्थ नंबर पे है। लेकिन अगर आप उसमें आगे एक वर्ड आ गया एंड, जैसे मैंने ब्लड रिलेशन बताया था, एंड आ जाए बट आ जाए, तो ये किसके लिए आता है? ये आता है फर्स्ट पर्सन के लिए। और अगर आगे हमारे पास हु यानी कि जो आ गया, जो किसके लिए आता है, वो सेकंड पर्सन के लिए आता है। ये सारी चीजें आपको पता हो, पता होगी कि एंड अगर आ जाता है या बट अगर आ जाता है, इसके पीछे की जो लाइन होती है वो फर्स्ट पर्सन के लिए होती है। अगर हु आ जाता है यानी कि जो आ जाता है, उसके पीछे की जो लाइन होती है वो सेकंड पर्सन के लिए होती है। वो सारी चीजें आपको मैं बता चुका ब्लड रिलेशन जब आपने पढ़ा था, ठीक है भाई। अच्छा, अब यहां पर अपन क्वेश्चन की शुरुआत कर लेते हैं। कुछ चीजें तो ऐसी भी है जो सवाल से अपने को काम आएगी, यानी कि सीखना पड़ेगा, सवाल तो सीखेंगे हल्का हल्का सा। चलिए अब यहां Sitting Arrangement में अपना क्वेश्चन नंबर का शुरू कर देते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपने देखा कि लग रहा है कि सर बड़ा सारा क्वेश्चन है, लेकिन इसको अगर पढ़ेंगे कि eight people are sitting in two parallel rows, यानी कि आठ व्यक्ति दो समांतर पंक्तियों में प्रत्येक में चार चार व्यक्ति बैठे हुए हैं। अब चार चार व्यक्ति बैठ गए, दो लाइनों में बैठे हुए हैं, तो आपको लाइन खींचने की जरूरत नहीं है, बस हमको इतना पता है दो लाइनों में है तो उनका फेस जैसे नीचे है और कुछ का फेस ऊपर है, तो चार ऊपर बैठेंगे, चार नीचे बैठेंगे। अब इधर जगह है तो सबको इधर बिठा लो, इधर जगह आपके पास स्पेस इधर बिठा लो, जहां आपका मन करता है। लेकिन एरो बनाने से हमें यह पता लग जाएगा कि जो ऊपर बंदे बैठे हैं नीचे की साइड फेस करके उनका लेफ्ट ये है, राइट ये है, और जो नीचे बंदे बैठे हुए हैं ऊपर की साइड फेस करके उनका लेफ्ट ये है, राइट ये, दोनों चीजें बदल जाएगी। एंड भी बदल जाते हैं, याद रखना एंड भी बदल जाते हैं, ठीक है। इस लाइन की बात करें तो इसका ये लेफ्ट एंड है, इस लाइन की बात करें तो इसका ये राइट एंड है, ठीक है। इधर से ही बात कर रहे हैं। सुनो भाई आगे क्या है, चार व्यक्ति बैठे हुए हैं, आसन भुजाओं के बीच की दूरी, ठीक है ठीक है। पंक्ति फर्स्ट में एक दो तीन चार और दक्षिण की ओर फेस है। इसमें वन टू थ्री फोर जो बैठे हुए हैं, यानी कि एक से लेकर के चार, इनका फेस तो कहां है, साउथ में। आगे सेकंड वाली पंक्ति में सिक्स से लेकर नाइन की छह सात आठ, तो बेटा छह से नाइन इनका फेस कहां है, नॉर्थ में है, नीचे की साइड बैठे हुए हैं। ये सवाल ने बोला है, इतना हमने लिख लिया। उन सभी का फेस जो है नॉर्थ की ओर है, ठीक है भाई। फर्स्ट और सेकंड अंतिम छोर पर नहीं बैठे। अब सवाल ने यहां पर हमारे पास बोलना शुरू कर दिया कि क्या क्या बोला है कि one and two are not seated at the extreme end, कि एक और दो है अंतिम कोने पर नहीं बैठे। आपको पता है कि एक से लेकर चार यहां ऊपर आएगा, वन से लेकर फोर ऊपर आएगा, और ऊपर आएगा तो इसमें ना तो वन बैठा हुआ है ना टू बैठा हुआ है। जैसे मान लो हल्का सा मैं अगर निशान लगाऊं, ये लो चार बंदे बिठा दिए, चार में से बोला वन और टू कोने पर नहीं आएगा, तो बेटा इस जगह वन और टू नहीं आएगा, इस जगह वन और टू नहीं आएगा, तो दो जगह बची, इन दो जगह में वन और टू आएगा। अब कंफर्म नहीं पता कि इस जगह वन आएगा या इस जगह वन आएगा, तो मैं एक जगह मैंने यहां वन लिख लिया तो यहां मैं टू लिख लेता हूं। हो सकता है ये इंटरचेंज भी हो जाए, टू की जगह वन चला जाए, वन की जगह टू आ जाए, ठीक है। अच्छा अगली लाइन पढ़ो क्या बोला है। अगली लाइन में हमारे पास ये बोला हुआ है कि first is immediate left of two. इसने क्या बोला, हाँ इसने ये बोला कि एक और दो अंतिम छोर पर नहीं बैठे, और एंड एक जो है वो दो के ठीक लेफ्ट में है, एक जो है वो दो के ठीक लेफ्ट में है। तो बेटा अगर मैंने जैसे अब बिठाया है, अगर ऐसे ही बिठाऊं तो अब ठीक लेफ्ट में कौन आ गया, टू लेफ्ट में आ गया। किसके, एक के, क्योंकि फेस साउथ में ना। जबकि उसने क्या बोला था कि एक है वो टू के लेफ्ट में होना चाहिए। तो बेटा आपको पता है कि टू के लेफ्ट में कब होगा, जब मैं टू को तो इधर बिठाऊंगा और इधर किसको बिठाऊंगा, वन को। तो टू के जस्ट लेफ्ट में वन आ गया ना, ठीक है।
अगली लाइन में क्या बोला हुआ है कि nine and seven one and two के अपोजिट बैठे हैं। नाइन एंड सेवन वन और टू के अपोजिट, तो बेटा इनके अपोजिट यहां बैठ जाएगा कौन, नाइन एंड सेवन। अब याद रखना कि सर नाइन कहां रखे, सेवन कहां रखे, तो देखो nine and seven one and two, तो सीरीज से रखना, नाइन के नीचे क्या आएगा वन, सेवन के नीचे क्या आएगा टू, तो यहां यानी कि इनके नीचे वन के नीचे कौन आ जाएगा, आप बोलोगे सर नाइन, टू के नीचे कौन आएगा, टू के नीचे सेवन, तो ये अपने पास हो गया। समझ आ गया, सीरीज से चलना था कि नाइन और वन एक साथ रहेंगे अपोजिट में, और उसके बाद क्या सेवन और कौन सा टू रहेगा। नेक्स्ट में क्या बोला है, एंड सेवन वन के ठीक अपोजिट है बेटा, सेवन जो है, अच्छा आगे कंडीशन दी हुई है, कंडीशन दी हुई है कि सेवन है जो वन के अपोजिट में, तो ये लो ना, ये सेवन हो गया, ये नाइन हो गया, नहीं देता तो ऐसे ही लिखते। अगली लाइन में देखो क्या है, सेवन है जो सिक्स का नेबर नहीं है, ये जो सेवन है ये सिक्स का नेबर नहीं है, इसका मतलब कि यहां छह नहीं आएगा तो बेटा यहां सिक्स आ जाएगा, यहां छह आ जाएगा। अब छह आ गया, सात आ गया, नौ आ गया, एक बचा, वो कौन बचा, एट आप इधर रख दोगे। अब आप देखोगे कि हमारे पास ऊपर वाली लाइन में दो बचे थे, अब ऊपर वाली लाइन में दो बचे तो वो दो कहां कहां कैसे कैसे बिठाओगे, तो सबसे पहले देख लो एक दो तीन चार बैठे थे, उन सभी का फेस साउथ में था, और सेकंड में ये बैठे हैं, उन सभी का फेस नॉर्थ में है। बेटा एक और दो एंड पर नहीं थे, और एक और दो ठीक, एक है जो दो के ठीक लेफ्ट में बैठा है, नाइन एंड सेवन एक एंड टू के विपरीत बैठा हुआ है, सेवन वन के ठीक विपरीत बैठा है, ठीक है, सेवन वन के ठीक अपोजिट, सेवन सिक्स का नेबर नहीं है, ये लिख दिया। अब ऊपर बचा आपके पास क्या बचा सर, हमारे पास एक तो थ्री बचा, एक क्या बचा, फोर बचा। अब थ्री और फोर के बारे में उसने कोई भी ऐसी लाइन नहीं दी है हिंदी मीडियम में, इंग्लिश में और चेक कर लो कि यहाँ one and sit at the extreme end and one sits to the immediate left of two, nine and seven sit opposite one and two and seven sit exactly opposite one, seven is not immediate neighbour of C, ठीक है। अब इसमें नहीं दिया है तो बेटा थ्री और फोर, यहां थ्री और फोर में से कोई सा आ सकता है, थ्री एंड फोर में से कोई सा भी आ सकता है। आई कुछ बातें समझ में, समझा रहा हूं बड़े धीरे धीरे से, तो यहां समझ लेना। अब इसने क्या बोला है, उसने बोला है कि लाइन सेकंड में, यानी कि जो पंक्ति नीचे वाली थी, लाइन सेकंड में लास्ट में अंतिम दाएं कोने पर नॉर्थ की तरफ फेस करके कौन बैठा है, क्या बोला है सुन ले भाई, who sits at the extreme right corner of row second face north, कि यहां पंक्ति दूसरी में अंतिम दाएं कोने पर उत्तर की ओर फेस करके कौन बैठा है, तो यहां कौन बैठा है, इनका फेस नॉर्थ में है, और नॉर्थ में है तो ये बताओ सबसे राइट एंड ये है, और राइट एंड ये है, तो बेटा यहां कौन बैठा हुआ है, एट बैठा हुआ है। कौन बैठा हुआ है, एट बैठा हुआ है, और एट हमारे पास किस ऑप्शन में है, आप बोलोगे ए में है। आई बात समझ में?
कैसे बैठाना था, कैसे बताना था कि जैसे जैसे उसने बोला है ना, बस वैसे वैसे उसको बैठाते जाइए। कि हमारे पास क्वेश्चन ने बोला कि आठ बंदे थे, चार ऊपर बैठे हैं, चार नीचे बैठे हैं। जैसे उसने लेफ्ट राइट का बोला हमने बिठाया, लेफ्ट राइट का बोला नीचे बिठा दिया। अब थ्री और फोर का कंफर्म नहीं था तो हमने दोनों जगह रख दिया, थ्री यहां भी आ सकता था, फोर इधर भी आ सकता था। आई बात समझ में? चलिए वन के बाद क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर टू में आप देखोगे तो यहां हमारे पास दिया हुआ है कि सर सेवन फ्रेंड्स है P Q R S T U V, और यहां क्या बैठा हुआ है, डिफरेंट एज, डिफरेंट एज के हैं वो, कि P is older than only U and R, R is older than U. इसमें क्या है, बड़े छोटे हैं वो एज से। अब बड़े छोटे हैं तो आपको इसके एज के अनुसार जमाना है, और बेटा एज के अनुसार जब जमाओगे तो या तो ग्रेटर देन लेस देन के तरीके से जमा सकते हो, नहीं तो एरो भी लगा सकते हो। देखो कैसे एरो लगाते हैं, सुनिए भाई कि P जो है वो ओनली you and are से बड़ा है। टोटल कितने थे, सेवन थे, सात थे। तो बेटा सात थे तो यहां पर एक नंबर डाल दो, नंबर क्या ऐसे लाइन खींच सकते हो, one two three four five six और सेवन। क्या बोला है उसने, उसने बोला है कि जो P है वो ओनली you and are से बड़ा है, बाकी सबसे छोटा है। तो इसका मतलब क्या आएगा कि इसमें यहां पे आ जाएगा P, और ये U और R से दोनों से ही बड़ा है, बाकी सबसे छोटा हो गया। आई बात समझ में कि P जो है वो ओनली केवल U और R से बड़ा है, तो बेटा P हो गया U और R से बड़ा, बाकी सबसे छोटा है। अगली लाइन में क्या है कि R है जो U से बड़ा है बेटा। अब सुनो, इसमें यह भी कंफर्म दे रखा है कि हमारे पास ये बोला कि जो R है वो U से भी बड़ा है, तो यहां अपने पास सबसे पहले बात करें तो ये हो जाएगा R और ये लास्ट में जाएगा U। तीनों बंदों का फिक्स पता लग गया, किस किस का, P का, R का और U का, ये तो यहीं बैठेंगे। अगली लाइन में क्या है बेटा कि Q S से तो बड़ा है, Q जो है वो S से तो क्या है, बड़ा है, लेकिन T से छोटा है बेटा। अब सुनो, इस वाली लाइन को कहां जमाए, अलग जमाओ। क्या बोला उसने कि जो Q है ना वो बड़ा है, तो आगे इस तरफ है बड़ा बेटा, ये इस तरफ लग रहा हूं मैं बड़े वाले, ठीक है। जो Q है वो S से बड़ा है, तो मैंने S से यहां लिख दिया, S से बड़ा हो गया, लेकिन T से छोटा है, बट आ गया बेटा, बट लेकिन किससे, T से छोटा है, तो T से छोटा कौन है, Q, तो आगे आ जाएगा कौन, T। अभी पता नहीं सर इधर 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 कहां जमाएंगे। अगली लाइन बड़ी आ, मतलब कि अपने पास काम आएगी क्या, कि T सभी में सबसे बड़ा नहीं है। उसने क्या बोला, T सबसे बड़ा नहीं है, इसका मतलब कि यहां तो कोई और आएगा और इधर कोई और आएगा, तो आप जमा सकते हो इसको उठा के, T आ जाएगा, इधर कौन आएगा, Q आ जाएगा, और इधर आ जाएगा S। और जो सबसे बड़े में जो बच गया V बच गया, तो यहां अपने पास आ जाएगा V। आई बात समझ में? जैसे जैसे बोला है वैसे जमाना था। उसने बोला कि कितने लोगों की एज जो है ना वो Q और R के बीच में है। क्या बोला कि Q और R के मिड में है, तो आप देख लो कि Q और R के मिड में कितने बंदे बैठे हुए हैं, तो कहोगे सर दो बैठे हुए हैं, और दो हमारे पास दिया हुआ है किसमें, ऑप्शन नंबर बी में। तो बेटा यहां हो गया option number B right answer है।
देख लो जैसे जैसे लाइन ने बोला है बस वैसे वैसे सॉल्व करना है, और अगर हमारे पास किसी लाइन का कंफर्म नहीं पता होता उसको साइड में लिख लेंगे तो आंसर आ जाएगा। टू के बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, थ्री। इसमें अपने पास हाइट के बारे में डिफरेंट डिफरेंट हाइट के बारे में बोला है, ये भी सेम ऐसे ही क्वेश्चन होगा, और इसमें ए से लेकर जी तक दिया हुआ है, यानी कि सात है बेटा, और सात है तो ये हो गया one two three four five six seven. अब जैसे इसमें दिया हुआ है जिसको जहां बिठाना है वहां बिठाओ, जिसके बारे में कंफर्म नहीं उसको साइड में रख दो। सबसे पहली लाइन में क्या बोला है कि सर यहां बोला है कि जो ए है ना वो बी से तो छोटा है, A is shorter than B but taller than C, but क्या है कि सी से बड़ा है। कौन? हमारे पास बोला है ए है जो बी से छोटा है, तो ए हो गया, ये किससे छोटा है? बी से, तो बी को आगे रख दिया हमने, अलग रख रहा हूं। ए बी से छोटा है लेकिन बेटा सी से बड़ा है, इसका मतलब यहां कौन आएगा? सी। ये तीनों के तीनों ऐसे बैठेंगे। अब ऐसे इसमें कौन सी जगह बिठाएं नहीं पता, इसको साइड में रखे रहने दो। अगली लाइन देख लो, आगे है कि बी जो है वो ओनली केवल चार लोगों से लंबा है, बी केवल चार से लंबा है, बाकी सबसे छोटा है। तो देखो चार कौन कौन से, ये वन टू थ्री फोर, ये चार हो गए, चारों से वो बड़ा है लंबा है, तो इसका मतलब यहां आगे आ जाएगा बी। ओके, नेक्स्ट लाइन में देखो, अगली लाइन में क्या है कि ई जो है ना वो बेटा जी से भी लंबा है लेकिन सी से छोटा है। अब सी से छोटा है, सुनो कौन? ई। जो ई है वो बड़ा है बेटा किससे? जी से, तो जी से बड़ा हो गया, लेकिन सी से छोटा है तो सी के पीछे पीछे ऐसे रहेगा। अब इसमें अगली लाइन देखो क्या है, अब इसको सेट कर देंगे आराम से। आगे लिखा हुआ है इसमें जो डी है वो बी से लंबा है बेटा, लेकिन हमारे पास एफ से छोटा है। उसने क्या बोला कि जो डी है ना वो डी हमारे पास बी से तो क्या है लंबा, तो ये बी हो गया, और किससे? एफ से छोटा है, तो बेटा एफ यहां आ जाएगा। अब आपको पता लग गया होगा, समझ गए होगे कि सर बी ये रखा हुआ, बी के बाद यहां कौन आएगा? कहोगे सर ए, ए के बाद कौन आएगा? सी, सी के बाद कौन आएगा? ई, और ई के बाद कौन चला जाएगा? जी। और बी से पहले कौन आएगा? आप बोल दोगे सर यहां डी आ जाएगा, डी से पहले कौन आएगा? एफ आ जाएगा। जमा दिया। अब हमने जो साइड में रखा था, साइड में रखने के बाद सबको एक साथ जमाया, तो ये वाला हमारे पास कंक्लूजन निकला। इसका मतलब ये इनमें से कोई भी आंसर पूछ लेगा, आराम से बता सकते हैं, आराम से बता दोगे। इसमें क्या पूछा है? इसमें पूछा है कि बताओ इनमें सबसे लंबा कौन है बेटा, तो सबसे आप इसमें देखोगे टॉलेस्ट कौन है, तो हमारे पास है एफ, और एफ दिया हुआ है ऑप्शन नंबर सी में, एफ दिया हुआ है ऑप्शन नंबर सी में। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा हो गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, अगला वाला सवाल क्वेश्चन नंबर फोर, क्वेश्चन नंबर चौथा। और क्वेश्चन नंबर चार आपके पास दिया हुआ है कि यहां पर सात मित्र है जिसमें नाम नहीं रखा है, जैसे कीर्ति हो गया, शिया हो गया, अमिता, प्रीति, दीपिका, जीत और परी हो गया। ये नाम दिए हुए सब में क्या कर रखा है इन्होंने कि अलग अलग अंक प्राप्त कर रखे हैं। तो परी ने कीर्ति से सिया से कम, ठीक है, अलग अलग अंक प्राप्त कर रखे हैं। उसने उससे ज्यादा किए, उससे कम किए, उसने कम किए, उससे ज्यादा किए, बस इतनी सी बात कर रहा है वो। और यहां सबको पहले जैसे जैसे बोला है वैसे वैसे अलग से लाइन लिख दो, फिर जमाएंगे इसको। देखो क्या परी है जो उसने कीर्ति से ज्यादा लिए बेटा, तो यहां मैंने लिख दिया परी। इस परी ने कीर्ति से ज्यादा अंक प्राप्त किए तो परी ने कीर्ति से ज्यादा हो गए, लेकिन सिया से कम किए तो इसका मतलब कि सिया इससे आगे आ जाएगी। परी ने कीर्ति से ज्यादा लिए और सिया से कम लिए तो मैंने ऐसे रख दिया। आगे जो है उसने क्या बोला कि एक दीपिका है उसने प्रीति से कम, एक यहां दीपिका है उसने प्रीति से कम लिए, ठीक है भाई। अच्छा तो ये हो गई दीपिका। ये बेटा ये क्या थी आपके पास, ये थी परी, तो ये परी का थोड़ा सा मैं परी लिख देता हूं क्योंकि वहां प्रीति और एक, तो दीपिका ये हो गई, दीपिका ने प्रीति से कम, तो बेटा दीपिका ये है प्रीति से कम है तो इसका मतलब प्रीति ऊपर है, ये प्रीति ऊपर है। और अमिता से बेटा क्या है ज्यादा, जो दीपिका है उसने प्रीति से कम और अमिता से ज्यादा, तो यहां हो गया आपके पास अमिता, ठीक है। सात थे जिनमें से छह बैठा दिए। आगे एक लाइन में क्या बोला है कि कीर्ति ने प्रीति से ज्यादा, जो हमारे पास ये है ना कीर्ति, इसमें प्रीति से ज्यादा किए, लेकिन शिया ने सर्वाधिक अंक प्राप्त नहीं किए। अब सुनो, मुझे इतना पता है कि इस कीर्ति ने प्रीति से ज्यादा किए तो इसका मतलब प्रीति इसके पीछे जाएगी भाई, और प्रीति से नीचे कौन है, ये दीपिका, और दीपिका से भी नीचे ये अमिता हो जाएगी आपकी, तो ऐसे बैठेंगे। तो एक दो तीन चार पांच छह बैठ गए। लेकिन अगली लाइन में उसने ये बोला जो ये सिया बैठी हुई है ना, ये रही, इस सिया ने सबसे ज्यादा प्राप्त नहीं किए बेटा, सिया ने सबसे ज्यादा अंक प्राप्त नहीं किए, और सबसे ज्यादा नहीं किए तो इसका मतलब एक और इससे पहले भी आएगा, और जो बच गया कौन बच गया, जीत बच गया बेटा, जीत, तो जीत सबसे पहले आ जाएगा। तो यहां सबको बिठा दिया मैंने। क्या बोला है उसने, क्या पूछा है उसने, बोला है यहां पे कि बताइए किसने परी से अधिक अंक प्राप्त किए, तो परी से, तो हमारे पास ये परी है, ये परी थी, और परी से किसने अंक प्राप्त ज्यादा किए, तो बेटा ये हो जाएगा अपने पास क्या, सिया। लेकिन सिया ऑप्शन में नहीं है, और सिया ऑप्शन में नहीं है तो सिया से भी पहले कौन है, जीत है, और जीत हमारे पास किसमें दे रखा है, ऑप्शन नंबर ए में। समझ में आया कि जब हमारे पास देखा कि परी से पहले तो सिया थी, लेकिन सिया ऑप्शन में नहीं है, तो किसको लगा देंगे, जीत को लगा देंगे। आया बात समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। तो पांचवें नंबर क्वेश्चन में हमारे पास ये दिया हुआ है बेटा कि ये सिक्स फ्रेंड है, छह मित्र, डेविड है, भानु है, मिंटू, क्रीता, जो नाम दे रखे हैं इनके। ये एक सर्कल वाले यानी कि एक वर्ताकार टेबल के वर्ताकार जो मेज है उसके चारों ओर बैठे हुए हैं। और जब एक सर्कल वाली टेबल है तो सबसे पहले आपको एक सर्कल बनाना है। मैंने आपको बोला था कि सबसे पहले एक सर्कल बनाएंगे, बनाया। कितने बंदे थे, सिक्स, और छह बंदे हैं, तो बेटा छह का मतलब है कि हमारे पास यहां हमको छह बंदे मानने पड़ेंगे। तो चलिए छह बंदे यहां पर आप मान लेंगे, चलो देखते हैं।
ठीक है, तो ये अपने पास एक सर्कल हो गया और सर्कल में हमारे पास ये सिक्स बंदे रखेंगे तो ये वन हो गया, ये टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया और ये सिक्स, ऐसे बिठा दिए। सबका फेस सेंटर में है और जब सबका फेस सेंटर में है तो हमने ऐसे कर दिया, सेंटर में कर दिया बेटा इनका। ठीक है भाई, क्या क्या बोला हुआ उसने? उसने बोला हुआ है, हाँ ओके सॉरी, उसने ये बोला है कि केंद्र के विपरीत दिशा में बाहर की साइड है, आउट ऑफ सेंटर है। और बेटा जब बाहर की दिशा में तो आउट ऑफ सेंटर है तो सबसे पहले इनको बाहर ही कर देते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता सबका फेस अंदर हो या सबका फेस बाहर हो, आपको क्या है कि सिर्फ उनके लेफ्ट राइट का ध्यान रखना है। तो जब सबका फेस बाहर है तो ये लो हमने बाहर कर दिया, ये लो भाई बाहर फेस कर दिया इनका। अब एग्जाम में जब ये सवाल आता तो आप सीधा हमारे पास जब सर्किल की बात की थी तो ये हो गया दो, ये चार हो गया और ये छह, तो सबका फेस बाहर है तो आप इनको ऐसे एरो बना देते, ये लो एरो बना दिया, आप बिठा लेते इनको, ठीक है ना। हाँ ऐसे बना के आराम से जल्दी हो जाता क्वेश्चन। क्या बोला उसने? उसने बोला है कि हमारे पास दिशा की तरफ फेस करके बैठा आउट ऑफ सेंटर है और डेविड और मिंटो जो है वो क्या है कि किसके, भानु के लेफ्ट एंड राइट में बैठा है। अब एक चीज हमें ये पता लगी है यहां पे, और वो कौन सी है कि जो डेविड है ना वो मिंटो, डेविड और मिंटो, हाँ भानु के लेफ्ट और राइट में है। तो बेटा भानु मैं कहां शुरू करूं? मुझे पता है कि इसका फेस उत्तर में है तो इसका लेफ्ट राइट मुझे अच्छे से पता है, तो यहां से शुरू करो भानु। अरे जिसका लेफ्ट राइट हमारे हमारे अकॉर्डिंग है तो उसके अकॉर्डिंग अपन क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो ये हो गया भानु, किसके? डेविड और मिंटो के लेफ्ट एंड राइट में, तो डेविड और मिंटो के लेफ्ट राइट में। अब मुझे एक बात बताओ, डेविड ये है, मिंटो ये है, ये क्रम से भानु के लेफ्ट में, तो भानु ये रहा, भानु का लेफ्ट ये है, तो भानु के लेफ्ट में यहां कौन बैठेगा? डेविड। भानु के राइट में कौन बैठेगा? तो मिंटो बैठेगा। आई बात समझ में? जो भानु है, भानु के लेफ्ट में डेविड आएगा, भानु के राइट में मिंटो आ जाएगा। आगे क्या बोला उसने कि जो जॉन है ना बेटा वो डेविड के ठीक लेफ्ट में नहीं है, तो जो जॉन है वो डेविड के ठीक लेफ्ट में नहीं है, इसका मतलब कि यहां पे इस जगह पे जॉन नहीं आएगा। अगली लाइन में क्या बोला है उसने? हाँ कि जो निशान है ना बेटा, निशान भानु के राइट में थर्ड नंबर पे है। निशान के कंफर्म दे रखा है कि निशान भानु के राइट में थर्ड नंबर पे है, तो भानु ये रहा, उसका first right, second right, third right, तो बेटा यहां आ जाएगा हमारे पास कौन? निशान, निशान आ गया। अब ये जो जॉन यहां पे नहीं आ सकता और यहां पे निशान आ गया, तो बेटा यहां जॉन आ जाएगा, ये जॉन आ गया। उसके बाद जो एक नाम बचा, तो बेटा नाम कौन बचा? क्रीता बचा, तो क्रीता हमारे पास ये इधर बैठ जाएगी, क्रीता आ गया।
ठीक है, क्वेश्चन ने क्या पूछा है कि निशान भानु के लेफ्ट में, हाँ भानु के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे कौन है? तो भानु ये रहा, भानु के लेफ्ट में फर्स्ट में डी है, भानु के लेफ्ट सेकंड में कौन है? के है, के मतलब क्रीता था, और क्रीता हमारे पास दिया हुआ है किसमें? ऑप्शन नंबर बी में। समझ में आई बातें? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर आ जाएगा। जैसे जैसे उसने बोला है बस वैसे वैसे आप तो क्वेश्चन को सॉल्व करते जाइए। फिफ्थ के बाद बेटा सिक्स क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन नंबर छठा, और छठे वाले सवाल की अपन बात करेंगे तो यहाँ नाइन एम्प्लॉइज है, नौ कर्मचारी है, के से लेकर कौन एस तक, एक सीधी लाइन में, एक ईस्ट में। अब सुनो, सबका फेस ईस्ट में है, तो जब सबका फेस ईस्ट में है तो सभी का फेस ऐसे ईस्ट में करने की जरूरत नहीं है, उसके लेफ्ट राइट को ऊपर नीचे करने की जरूरत नहीं है, सबका फेस नॉर्थ में रखेंगे, नॉर्थ मतलब ऊपर की साइड रखेंगे। और जब ऊपर की साइड फेस रखेंगे तो यहां हमारे पास क्या क्या दिया हुआ है, लाइन नहीं बनानी। मैंने आपको बोला था कि जब हमारे पास ज्यादा बंदे होते हैं तो लाइन नहीं बनानी, और जब लाइन नहीं बनाएंगे तो चेक करो बेटा क्या है कि ये हमारे पास हो गया ओ है जो एम के थर्ड राइट में है, ठीक है, ओ एम के थर्ड राइट में, तो मैंने बेटा यहां लिखा ओ किसके, एम के थर्ड राइट में, तो ये एम हो गया, इसका first right, second right, third right. जो ओ है वो एम के दाएं से तीसरे स्थान पर है, एम के थर्ड राइट हो गया। आगे देखो राइट में थर्ड नंबर पे हो गया। के है वो पी के लेफ्ट में थर्ड नंबर पे है, तो बेटा के पी के लेफ्ट में थर्ड नंबर पे कहां बिठाएं नहीं पता, अलग से रख लो इसको, अलग रखो इसको कि जो के है वो बेटा पी के थर्ड लेफ्ट में है, तो पी का फर्स्ट लेफ्ट, सेकंड लेफ्ट और थर्ड, ये तीसरे लेफ्ट में खुद बैठा हुआ है। आगे और क्या लाइन है अगली में बेटा कि जो क्यू है ना वो पी एंड एस के मिड में है, जो हमारे पास क्यू है वो पी एंड एस के मिड में है, तो बेटा पी तो ये रहा, उसने किसका बोला है, क्यू का, तो ऐसा भी हो सकता है कि यहां क्यू आ जाए, क्यू और बैठा है पी और एस के बीच में। ऐसा भी हो सकता है कि यहां अपने पास ये आ जाए पी और ये आ जाए क्यू और ये आ जाए एस। अब दोनों में से कोई सा भी हो सकता है। कौन बैठा है बीच में, क्यू, किस किस के, पी और एस के। समझ में आ गई बातें, ओके। आगे पढ़ो क्या है कि जो एन है वो एम के राइट में थर्ड नंबर पे है। अब सुनो, एन है जो एम के राइट में फोर्थ नंबर पे, फोर्थ है ना, चौथा है, तो एम हो गया, एम के राइट में एक दो तीन चार, तो यहां कौन आ जाएगा, आप बोलोगे एन आ जाएगा। क्या आ गया, एन। आगे चलिए, नेक्स्ट में क्या बोला है, पी एन के ठीक राइट में है बेटा, पी है ना जो एन के ठीक राइट में है, तो यहां आ जाएगा हमारे पास पी, एन के ठीक राइट में आ गया। अब सुनो, आर है जो ओ के लेफ्ट में चौथे नंबर पे है, ये ओ हो गया, उसका लेफ्ट फोर्थ, एक दो तीन चार, तो यहां कौन आ जाएगा? आर। समझ में आई बातें? इतना मुझे पता लगा कि one two three four five six seven, सात बंदे बैठ गए। अब दो और बैठेंगे, अब दो बैठेंगे तो ये हमारे पास पी वाली लाइन और ये वाली लाइन काम आएगी। अब इनमें से नीचे वाली सही है या ऊपर वाली सही है, अब वो चेक कर लो। अगर मैं नीचे वाली को बिठाता हूं बेटा तो हमारे पास यहां जो है नीचे वाली लाइन का मतलब हो जाएगा कि सर यहां P है, P के आगे ये Q आएगा, ये S आएगा। अच्छा P आ गया, P से पहले N और O आ जाएगा, O से पहले Q। तो यहां अगर मैं बिठाऊंगा P से पहले तो N और O आ रहा है भाई, P से पहले जो मैंने Q और S बिठाया था, यहां P से पहले तो N और O आ रहा है, इसका मतलब ये वाली लाइन तो हमारे काम की नहीं है, और ये वाले काम की नहीं है तो कौन सी काम की है? नीचे वाली काम की है। और नीचे वाले काम की है तो बेटा P के बाद क्या आएगा? आप बोलोगे सर यहां Q आएगा और फिर S आएगा। उसके बाद जो ये खाली जगह थी ना, इसमें तो O और N बैठ गया, उससे पहले कौन है? K, तो यहां K बैठ जाएगा। एक बंदा रह गया जो इधर बैठ जाएगा, कौन सा रह गया? चेक कर लो नाम, नाम चेक कर लो, K हो गया, L हो गया, L रह गया बेटा, तो L हो गया तो L ही बैठ जाएगा यहां, ये लो बैठा। हाँ अब हमारे पास जब ये बैठे तो चेक कर लो सही, नौ है, दस है, ग्यारह है, तो one two three four five six seven eight nine बैठ गया। जैसा जैसा बोला है उसने सवाल ऐसा ऐसा आप तो करते जाओ, आराम से कर दोगे। तो बेटा यहां चेक करोगे क्वेश्चन ने क्या पूछा है, तो इसने पूछा है क्या, which of the following statements is not correct, कि निम्न में से कौन सा सही नहीं है, कौन सा राइट नहीं बताओ। आर और एस दोनों कोनों पर बैठे हैं, दोनों कॉर्नर पर बैठे हैं, बिल्कुल सही बात है। एल और ओ, एल जो है वो ए के लेफ्ट में तीसरे स्थान पर है, एल जो है वो ओ का लेफ्ट, ओ का फर्स्ट एंड सेकंड है बेटा, इसका मतलब ये गलत है। तीसरा चेक कर लो, क्यू के के राइट में फोर्थ नंबर पे है, तो क्यू के का राइट, के का right first second third fourth, ये भी सही है। उसके बाद ओ के और एन के बीच में है, तो बेटा ओ के और एन के बीच में है, तो ये भी राइट है। कौन सा रॉन्ग था? रॉन्ग था हमारे पास कौन सा? बी वाला, इसका मतलब बी ही राइट आंसर है। समझ में आया कौन सा? बी ही राइट आंसर है, तो बाकी अपने पास सारे सही हैं, ये गलत था। आ गई बात समझ में? चलिए सिक्स के बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन, सात देखोगे तो सात आपको दिखाई देगा, हाँ दिख रहा है बिल्कुल साफ, ठीक है। साथ में क्या दिख रहा है कि यहाँ एट फ्रेंड्स है, P Q R S T U V W are sitting in a row facing north. अब सबका फेस नॉर्थ में है, आठ बंदे हैं। तो मैंने क्या बोला कि जब सभी का फेस एक साइड हो तो हमेशा नॉर्थ में रखेंगे, चाहे कोई सी भी डायरेक्शन में हो। सेकंड बात, जब ज्यादा बंदे होते हैं तो हम उनमें लाइन नहीं खींचते, सिर्फ ऐसे ही नॉर्मली अपन सीधा सीधा लिख देंगे जैसे बोला है। क्या बोला कि Q sits to the immediate right of P, Q जो है वो P के ठीक राइट में बैठा है, तो यहां मैंने लिखा Q।
किसके जस्ट राइट में ये? इमीडिएट राइट, P के राइट में है। ठीक है भाई, Q जो है वो P के ठीक राइट में है। अब लिखा हुआ है आगे हु, हु मतलब होता है सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन कौन है बेटा? P। कि जो जो के बाद लाइन लिखी हुई है वो P के लिए बोलेगा। वो क्या बोलेगा कि जो पंक्ति के किसी एक कॉर्नर पर है। कौन? जो P है वो किसी एक कॉर्नर पर है। तो बेटा P corner पे है तो इसका मतलब कि इस वाले कॉर्नर पर ही होगा, और इस वाले कॉर्नर पे है तो यहां अपने पास हो गया कि इससे इधर की साइड कोई नहीं बैठेगा। ठीक है भाई, सबका फेस यहां मैंने इसको बंद कर दिया, ये लो नॉर्थ में है। अगली लाइन में क्या है कि Q sits third to the left of T, जो Q है वो T के थर्ड लेफ्ट में है। तो बेटा यहां मैंने रखा T, T के थर्ड लेफ्ट में, इसका मतलब फर्स्ट लेफ्ट, सेकंड लेफ्ट और थर्ड लेफ्ट हो गया, बीच में दो बंदे बैठेंगे। अगली लाइन में क्या है, Q T के लेफ्ट में तीसरे स्थान पर हो गया ना। हम W एंड T के मिड में दो बंदे हैं बेटा। अब यहां W और T के बीच में दो, टोटल एट थे। अगर सुनो, अगर मैंने यहां रखा W और T के बीच में दो बंदे हो गए, टोटल कितने थे? सात। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ हो रहे हैं। कितने हो रहे हैं? एट हो रहे हैं। सॉरी एट ही थे, एट ही पर्सन थे। कितने हो रहे हैं? एट पर्सन, एट हो गए। तो डब्ल्यू और टी के बीच में मैंने दो कर दिया। अब डब्ल्यू और टी के बीच में दो इधर ही आएगा डब्ल्यू, अब टी के बीच में यहां तो आ ही नहीं सकता क्योंकि क्यू है। ओके, आगे क्या बोला है? आगे बोला है डब्ल्यू और टी का हो गया कि यू जो है वो एस का नेबर नहीं है बेटा, और वी के ठीक लेफ्ट में बैठा है। उसने कहा कि यू जो है वो एस का, अब इसको अलग लिखना क्योंकि पता नहीं, यू जो है वो किसका नेबर नहीं है? एस का नेबर नहीं है, ठीक है। लेकिन किसके? वो बेटा वी के ठीक लेफ्ट में बैठा हुआ है, तो वी के ठीक लेफ्ट में बैठा हुआ है कौन? ये आ जाएगा, ये वी के ठीक लेफ्ट में यू हो जाएगा वी के ठीक लेफ्ट में, और एस का नेबर नहीं है, इसका पड़ोसी नहीं है, ये चीज याद रखो। आगे सुनिए, वी और आर के बीच में बेटा तीन बंदे हैं। अब वी और आर के बीच में तीन बंदे हैं। अब सुनो, अगर मैं यहां पे वी को रखता हूं तो बेटा ये वी हो गया, इधर कौन आएगा? यू। उसने बोला वी और आर के बीच में तीन है तो बेटा वी हो गया एक दो तीन, इसका मतलब यहां कौन आएगा? आर, और इधर कौन आ जाएगा? एस। जैसे जैसे उसने बोला है आपको पता लग गया होगा। देखो लाइन दोबारा से पढ़वा रहा हूं मैं आपको कि जो क्यू था वो पी के राइट में था, क्यू जो है पी के ठीक राइट में, बिल्कुल ठीक राइट में। हु आ गया था जो पंक्ति के एंड पर है तो बेटा पी एंड पर हो गया। क्यू टी के लेफ्ट में तीसरे स्थान पर है तो यहां क्यू हो गया टी के लेफ्ट में तीसरे स्थान पर बैठ गया। उसके बाद आगे है कि डब्ल्यू एंड टी के मिड में दो है बेटा, तो डब्ल्यू और टी के बीच में दो मैंने साइड में कर दिया था। उसके बाद यू एस का नेबर है, नहीं है, यू है जो एस का नेबर नहीं है, यू अलग है एस अलग है, और वी के ठीक लेफ्ट में बैठा है कौन? यू। यू हो गया वी के ठीक लेफ्ट में बैठा हुआ। आगे था कि वी और आर के बीच में तीन बंदे हैं बेटा, वी और आर के बीच में तीन, तो तीन बंदे हो गए, सबको बिठा दिया। क्या पूछा है कि क्यू और टी के मिड में कौन बैठा है?
क्यू और टी के मिड में कौन बैठा है? तो हमारे पास यहां बैठा है आर और एस। कौन बैठा है? आर और एस। और आर और एस हमारे पास दिया गया किसमें? ऑप्शन नंबर ए में। किसमें दिया गया है? ऑप्शन नंबर ए में। बिल्कुल राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अगला एट, आठवां। आठवें की बात करोगे कि यहां हमारे पास there are seven row houses, यानी कि एक परिसर में सात पंक्ति के घर हैं। M N O P Q R S T दे रखा है कि जरूरी नहीं किसी क्रम में, ठीक है। पी किसी भी एंड पर नहीं है। अब मुझे पता लग गया कि ये सेवन है, सात है, तो पी एंड पर नहीं है, याद रखना, ठीक है। आर है जो पी के ठीक राइट में, आगे लिखो आर इधर हो गया, ये पी के इमीडिएट राइट है तो पी के इमीडिएट राइट हो गया। उसके बाद एस लेफ्ट से थर्ड नंबर पे बेटा, एस है जो बाएं से थर्ड नंबर पे है, तो यानी कि यहां से फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया और थर्ड यहां एस आ जाएगा। जरूरी नहीं है कि यहां पी आर इधर हो, अब पी आर इधर भी नहीं हो सकता, क्यों? उसने ये बोला पी बिल्कुल एंड पर नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि एस ऐसे ही बैठेगा। समझ में क्या हुआ कि पी और आर जो है इधर नहीं आ सकते, यहीं रहेंगे। ओके, आगे क्या बोला कि ओ जो है वो लेफ्ट छोर पर है, बाएं छोर पर है, तो यानी कि लेफ्ट एंड ये हो गया आपका, तो यहां बैठा दिया मैंने किसको, ओ को। अगली लाइन में क्या है कि हमारे पास दिया हुआ है एम है जो राइट से सेकंड नंबर पे बेटा, एम है जो राइट से सेकंड नंबर पे, तो हमारे पास यहां राइट से फर्स्ट नंबर पे पता नहीं कौन बैठेगा, और एम बैठ गया सेकंड नंबर पे। तो टोटल देखो कितने हो गए, one two three four five six seven बैठा दिए। आगे लाइन में क्या बोला है, हमारे पास ये था कि ओ है जो एन के आ, मतलब किस में नहीं है, बगल में नहीं है, एडजेसेंट नहीं है, बिसाइड नहीं है, तो ओ एन के बगल में नहीं है, तो ओ ये रहा, किसके बगल में नहीं है, एन के, तो इसका मतलब किसके बगल में होगा, तो आप बोल दोगे कि एन इधर बैठ जाएगा, और एन इधर बैठ गया, और आपके पास कौन बचा एक, कि हमारे पास क्यू बचा, और एक जगह बची है, तो इस जगह के अंदर आप क्यू को फिल कर दीजिए, साथ के साथ बैठ गए। क्या बोला है कि आपके पास बोला है कि आर लोकेटेड, यानी आर कहां है, आर कहां बैठा है, तो बेटा आर देखो ऑप्शन से चेक होगा, क्या राइट से फोर्थ नंबर पे है आर, तो राइट से तो बेटा फर्स्ट सेकंड थर्ड नंबर पे है, तो गलत हो गया। क्या लेफ्ट से सेकंड पर है, ये भी नहीं है, गलत हो गया। अच्छा दाहिने छोर पर है, राइट कॉर्नर पर है, ये भी नहीं है। अब वो बोल रहा है कि दाएं से तीसरे नंबर पे, राइट से थर्ड नंबर पे, और राइट से थर्ड नंबर का मतलब है फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो ये वाला सही होगा और ये वाला सही होगा, तो हमारे पास कौन सा आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि ये इसमें दिया हुआ है कि बेटा क्या एक टैक्सी है और टैक्सी में कार में इसमें छह सीटें दी हुई है और तीन आगे की साइड है, तीन पीछे की साइड ये सीटें दी गई हैं। और इसमें आप बात करोगे कि सर सबसे पहले क्या होगा, इसमें बोला है कि जो लोग पहले कार में आते हैं तो पहले आते हैं, पीछे की सीट पर बैठ जाते हैं, ठीक है। और यहाँ तीन सीट का मतलब है कि जैसे अपने पास कार है, ठीक है, अपने पास कार हो गई, ये अपने पास वन, ये टू और ये थ्री, ये आगे की सीट हो गई, वन टू थ्री, ये पीछे की सीट हो गई है। उसमें क्या बोला है, जो लोग पहले आएंगे वो पीछे की सीट मतलब नीचे बैठेंगे, और वो भी राइट से लेफ्ट, यानी कि राइट से लेफ्ट की ओर। वाई कार में सवार होने वाला पहला बंदा था, इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पर जो है ये अपने पास वाई आ जाएगा, ठीक है, ये हमारे पास क्या होगा, वाई आएगा। उसके बाद क्या बोला उसने कि सबसे पहले बोला यू जो है वो अंतिम व्यक्ति था बेटा, और यू जो है वो लास्ट में था। अब वाई तो सबसे फर्स्ट में आया था, यू सबसे लास्ट में आया था, तो इसका मतलब ये होगा। और जेड है जो कार में चढ़ने वाले लास्ट से सेकंड नंबर पे था। क्या बोला उसने कि जो जेड है ना वो कार में चढ़ने वाला जो लास्ट था ना उससे बस थोड़ा सा पहले चढ़ा था, मतलब कि सेकंड लास्ट था। अब सेकंड लास्ट है तो यहां बैठ जाएगा कौन, जेड, ठीक है भाई। सबसे लास्ट में यू चढ़ा, उससे पहले थोड़ा सा जेड चढ़ा था। अब ये आगे क्या है कि और वह वी के सामने बैठा हुआ है, इसका मतलब कि इसके जस्ट सामने यहां कौन बैठ जाएगा, वी बैठ जाएगा। आगे उसने क्या बोला, यदि W जो है वो वी के लेफ्ट में बैठा है, वी ये रहा, वी के लेफ्ट में यहां पर कौन आ जाएगा, W हो गया। और उसके बाद देखो W हो गया, Y हो गया, Z हो गया, U हो गया, कौन बचा, और एक हमारे पास X बचा, तो ये X इधर आ जाएगा। क्वेश्चन ने क्या पूछा है, क्वेश्चन ने पूछा है X का वर्डिंग ऑर्डर क्या है। तो बेटा X का वर्डिंग ऑर्डर, यह X का वर्डिंग ऑर्डर क्या है कि X कब आया था, तो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ नंबर पे आया। इसका मतलब क्या ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर टेन, क्वेश्चन नंबर दसवां, क्वेश्चन नंबर टेन देखोगे तो यहां अपने पास पांच बंदे हैं, five person P Q R S T are sitting around a pentagon, यानी कि हाँ पंचभुज में बैठे हुए हैं। तो सबसे पहले आपको यहां पांच भुज बनानी पड़ेगी, ऐसे ये बनाया, इसमें हमने ये रखा, अच्छा सॉरी पंचभुज बनाना है ना बेटा, ओके, ऑप्शन नंबर डी अपने पास राइट आंसर है।
ये लो,
चलिए एट के बाद अगला नवा कर लेते हैं, नाइन क्वेश्चन।
ऐसे बिठा दिए, ऐसे बिठाए, ऐसे बिठाने के बाद उसने बोल रहा है कि पी क्यू आर एस टी एक पंचभुज टेबल के चार और केंद्र की ओर मुंह करके बैठा हुआ है और टेबल के यहाँ पर जब सामने बैठेंगे तो बेटा ये हमारे पास ऐसे सबका सब ऐसे बैठेंगे, ये लो ये बैठ गए।
नाइन क्वेश्चन में अपन चेक करेंगे कि हमारे पास यहां दिया हुआ है बेटा कितने, एक टैक्सी कार में छह सीटें थी है ना, अच्छा तीन आगे है की रो में है, और तीन पीछे की रो में, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सबका फेस सामने ही है, बस आगे पीछे है।
अच्छा, जो लोग कार में सवार होते हैं वो पीछे की सीट पर होते हैं और जो आओ पहले पाव के आधार पर दाएं से बाएं सीटों पर बैठे।
और ये जब ऐसे बैठे तो यहाँ बैठने के बाद हमसे बोला हुआ है कि जो टी है ना वो आर के ठीक लेफ्ट में बैठा है बेटा, तो टी आर के ठीक लेफ्ट में बैठा है, तो सबसे पहले यहां बिठाओ टी को आर के लेफ्ट पे।
वाई कार में सवार होने वाला पहला बंदा था और यू पंक्ति अंतिम व्यक्ति था। जेड कार में चढ़ने के लिए अंतिम से दूसरे स्थान पर था, वह वी के सामने बैठा हुआ है।
अब कहीं भी बिठा दो जहां आपका मन करता है। तो बेटा मैंने यहां बिठाया किसको, टी को, किसके लेफ्ट में है ये आर के।
अब सुनना है क्या करना है। तो सबसे पहले अगर चेक की जाए कि यहाँ कार में बैठे हुए तीन बंदे आगे हैं और तीन बंदे कहाँ हैं पीछे, तो टोटल कितने हो गए छह।
आगे क्या बोला उसने कि हु बोला है जो पी के राइट में सेकंड नंबर पे, कौन, are पी के। अब सबका फेस तो नॉर्थ में ही रहेगा क्योंकि कार के अंदर जो सीटें होती है वो तो सामने की तरफ ही देखेंगे।
उसने क्या बोला, पी के राइट में सेकंड नंबर पे, तो बेटा यहाँ हो जाएगा पी और इसका राइट में फर्स्ट, और ये सेकंड हो गया, पी के राइट में दूसरे स्थान पर है।
हाँ भाई, एक टैक्सी कार में टोटल छह सीट थी, हमने बिल्कुल बना दी है।
उसके बाद आगे ये बोला था कि जो लोग कार में सवार होते हैं वो पीछे की सीट पर जाते हैं और जो पहले आओ पहले पाओ के आधार पर है, है ना, वो क्या है कि बाएं से दाएं पर बैठते हैं, ठीक है भाई।
क्यू एस के ठीक लेफ्ट में है, तो यहाँ हो जाएगा कौन? क्यू किसके लेफ्ट में है? एस के, तो क्यू एस के ठीक लेफ्ट में हो गया, जो पी के लेफ्ट में है, तो मतलब कौन?
हम्म
एस पी के लेफ्ट में, तो बिल्कुल सही बात है।
और जो लोग पहले कार में सवार होंगे वो पीछे, यानी कि जो फर्स्ट में आएंगे ना वो बेटा यहाँ पीछे की सीट पर बैठेंगे और ये पहले आओ पहले पाओ वाले के आधार पर दाएं से लेफ्ट राइट से लेफ्ट बैठेंगे, यानी कि सबसे पहले यहाँ आएगा फिर इधर बैठेगा फिर इधर बैठेगा, ऐसे बैठेंगे इसमें।
उसने क्या बोला कि पी, पी के ठीक राइट में कौन बैठा है, तो पी के ठीक राइट में कौन बैठा है? टी बैठा है, तो टी हमारे पास किसमें दिया हुआ है? डी ऑप्शन में दिया हुआ है। टी अपने पास बिल्कुल डी ऑप्शन में दिया हुआ, जो राइट आंसर हो जाएगा। टेन के बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे इलेवन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वाई कार में सवार होने वाला पहला बंदा था।
चलिए सुनते हैं क्या आएगा। और क्वेश्चन नंबर ग्यारह में हम चेक करेंगे कि यहाँ पर सिक्स एम्प्लॉइज हैं, छह कर्मचारी है, जिसमें कौन है, A B C D E F है।
अब वाई अगर कार में सबसे पहला बंदा है तो आपको पता है कि जब पहला बंदा है तो बेटा इस जगह आ जाएगा हमारे पास कौन?
और यहाँ क्या है कि आठ कुर्सियों पे एक साथ गोल मेज पर बैठे हैं, उनमें से दो एक दूसरे के ठीक विपरीत नहीं बैठे हैं, कोई बात नहीं।
वाई, क्योंकि वाई सबसे पहला बंदा है और उसने क्या बोला था कि राइट से लेफ्ट की तरफ बैठाना है, ठीक है।
जब हमें ये पता लगा कि सिक्स जो है वो अंतिम बंदा था, लास्ट बंदा था, तो अगर you last है तो ये यू बैठ जाएगा इस सबसे लास्ट में इधर बैठेगा, ठीक है।
और यू कर्मचारी छह एम्प्लॉई है, वो एक सर्कल वाले टेबल पे बैठे हुए हैं, तो बेटा सर्कल वाले टेबल की बात करेंगे तो यहां अपन को सबसे पहले सर्कल बनाना पड़ेगा।
हाँ आगे अपन देखेंगे कि तथा यू अंतिम था, जेड जो है वो कार में चढ़ने के लिए आठ बंदे हैं, आठ कुर्सियों के साथ एक गोल मेज पर बैठे हुए A B C D E F, छह कर्मचारी है, आठ कुर्सियों के साथ बैठे हैं, उनमें से दो एक दूसरे के ठीक विपरीत नहीं बैठे और उसके बगल में कोई नहीं बैठा, ई एफ के ठीक राइट में।
ये लो भाई, ठीक है, सर्कल बनाया और अंतिम से दूसरे नंबर पर था, तो जेड जो है वो लास्ट से सेकंड नंबर पे था, तो वाई के पहले यहाँ कौन आ जाएगा? जेड आ जाएगा। उसके बाद आगे क्या बोला इसने बेटा कि वह वी के सामने बैठा हुआ है।
अब बेटा है तो छह, है तो वो छह, लेकिन वो कुर्सियां कितनी रखी है, आठ।
अब वो वी के सामने बैठा हुआ है, तो यहाँ पे अपने पास कौन हो जाएगा? वी, उसके सामने जेड बैठ जाएगा।
एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, समझ आई बात है, है तो छह लेकिन बैठे आठ हैं।
आगे बात करेंगे कि हमारे पास यहाँ जो है जेड है जो कार में चढ़ने के लिए अंतिम से दूसरे स्थान पर था और वो वी के सामने बैठा हुआ है कि छह कर्मचारी है A B C D E F are sitting at a round table with eight chair, आठ चेयर में बैठे हुए, two of them are not sitting exactly opposite.
अब यदि W V के लेफ्ट में है, अब सुनो भाई, उसने यहाँ क्या बोला है कि जो डब्ल्यू है वो वी के लेफ्ट में है। अब डब्ल्यू वी के लेफ्ट में कब आ सकता है?
क्या बोला है उसने?
उसने ये बोला है कि हमारे पास उनमें से दो तो ऐसे हैं जो एक दूसरे के ठीक विपरीत नहीं बैठे, उनमें से दो एक दूसरे के विपरीत नहीं बैठे हैं और उसके बगल में कोई नहीं बैठा है।
अब सुनना भाई इस चीज को, उसने क्या बोला था लाइन में कि हमारे पास आधार पे इस पे चढ़ाया था, कहां से कहां चढ़ाया है कि सबसे पहले आओ सबसे पहले पाओ, दाएं से बाएं की तरफ आया है और दाएं से बाएं की तरफ हमने चढ़ा दिया कि दाएं से था ऐसे चल रहा है, दाएं से बाएं की तरफ ऐसे चल गया और वाई कार में सवार होने वाला पहला बंदा था तो वाई हमने इधर रख दिया, सबसे पहले इधर आया।
ई एफ के ठीक, ई एफ के राइट में थर्ड नंबर पे है। शुरू कहां से करेंगे? नीचे से। क्यों? क्योंकि फेस कहां है? सेंटर में। भाई जब सभी का फेस सेंटर में है तो यहां से शुरू करेंगे प्यारे बच्चों नीचे से कि ई एफ के दाएं तीसरा है, तो बेटा यहां मैंने रखा ई, किसके?
उसके बाद यू अंतिम था तो बेटा यू अगर अंतिम था तो हमारे पास दाएं से पहले, अच्छा ऐसे जाके और ऐसे घूमेगा और घूमेगा तो हमने किसको यू को यहाँ बिठा दिया और यू को यहाँ बिठा दिया।
एफ के, राइट थर्ड है, तो यहां कौन बैठ जाएगा? एफ, क्योंकि एफ का फर्स्ट राइट, सेकंड राइट, थर्ड राइट।
उसके बाद हमने देखा था क्या चढ़ने के लिए अंतिम से दूसरे स्थान पर कौन है?
आई बात समझ में? अगली लाइन देखो, आगे ये बोला हुआ है कि बी ए के अपोजिट में बैठा हुआ है।
जेड, तो जेड हो गया, जेड के सामने कौन बैठा है? वी बैठा है। उसके बाद आगे लाइन में और बोला है कि जो डब्ल्यू है ना वो वी के लेफ्ट में है, तो बेटा डब्ल्यू हो गया वी के लेफ्ट में।
अब बी ए के अपोजिट में है तो बेटा बी ए के अपोजिट में आप कैसे बिठाओगे? कि सर हमारे पास जैसे मैंने यहाँ बिठा दिया बी को और ये बिठा दिया मैंने ए को, कि बी ए के अपोजिट में हो गया, ठीक बात है, वी हो गया, जेड हो गया, जो भी नाम है, चलो पूछ अपने पास नहीं दिख रहा इसमें, ठीक है।
एक बंदा बचा उसको यहाँ रख दीजिए, कौन सा बचा? अपने पास जो भी नाम दिए उसके नाम क्या दिए हुए हैं? आगे सुनो, आगे हमारे पास ये दिया हुआ है बी ए के अपोजिट में हो गया बेटा।
उसने क्या बोला?
नेक्स्ट लाइन में क्या हुआ है?
हमारे पास बोला एक्स, हाँ एक्स है, एक्स का नाम है तो एक्स यहाँ रख दिया।
हम्म कि डी है जो ई के अपोजिट में बैठा है।
एक्स का क्या बोला है तो एक्स का बोर्डिंग ऑर्डर क्या है बेटा?
अब ई ये रहा, इसका बोर्डिंग ऑर्डर बताना है कि डी बैठ गया, जैसे उसने बोला था कि हमारे पास या फोर्थ में है या क्या है, तो आप बेटे ये देखोगे कि हमारे पास है कि एक्स का बोर्डिंग ऑर्डर क्या है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और ये फोर्थ।
तो एक्स का बोर्डिंग ऑर्डर बताना है कि नवे में आपने देखोगे कि थर्ड में है, आगे उसने क्या बोला डी के अपोजिट में बोला है जो, यानी कि हु ए के राइट में दूसरे नंबर पे है, कौन बेटा? ई, ई ए के राइट में सेकंड नंबर पे, बिल्कुल सही बात है, हमने सही बिठाया, इसका मतलब ओके।
क्या आ जाएगा? फोर्थ आ जाएगा बेटा।
आगे क्या बोला उसने कि जो सी है वो ए एंड ई के मिड में है बेटा।
और फोर्थ हमारे पास किसमें दिया हुआ है? ऑप्शन नंबर डी में।
सी जो है वो ए और ई के मिड में है, तो ए ये रहा, ई ये रहा, तो यहां मिड में आ जाएगा कौन? सी।
इतनी सी बात थी। टोटल छह थे ना, तो छह थे तो एक दो तीन चार पांच छह बिठा दिए, और छह बैठा उसने ये कहा था दो के सामने कोई नहीं बैठा, एफ के सामने नहीं बैठा, सी के सामने नहीं बैठा, ठीक है। हम्म, क्या बोला उसने? बोला है हमारे पास यहां कि what is the position of F with respect to C. क्या बोला है कि सी के संदर्भ में एफ का स्थान क्या है, सी के संदर्भ में एफ का स्थान क्या होगा। हाँ, सी के संदर्भ में यानी कि सी से लेना है तो सी का फर्स्ट लेफ्ट और सेकंड लेफ्ट, तो बेटा बायां दूसरा हो जाएगा सेकंड लेफ्ट, और सेकंड लेफ्ट दिया हुआ है ऑप्शन नंबर बी में, सेकंड लेफ्ट हो जाएगा वो दिया हुआ है ऑप्शन नंबर बी में। आया समझ में कि जैसे जैसे उसने दिया गया है हम ऐसे ऐसे उसको रख लेंगे, समझ में आ जाएगा। ओके, तो इलेवन हो गया। इलेवन के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व, क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखेंगे, बारह वाले में देखेंगे तो हमारे पास यहां लिखा हुआ है फोर गर्ल्स हैं अपने पास, जो भी लड़कियों का नाम है, और वो क्या है कि तीन लड़के हैं, हर्ष, पुनीत और सुशांत, ठीक है, नॉर्थ की तरफ फेस करके बैठे हुए, एक लाइन में बैठे हुए। अब एक लाइन में बैठे हुए हैं, अच्छी बात है। एक लाइन इसने ये आगे क्या बोला है कि इसमें कंडीशन दी है कि कोई भी दो लड़कियां हैं एक दूसरे की पड़ोसी नहीं है। इसका मतलब कि लड़की के साथ लड़की नहीं बैठेगी, गर्ल्स के साथ बॉयज बैठेंगे, ऐसे बोल रहा है वो, ठीक है भाई। हाँ, टोटल है हमारे पास फोर और थ्री सेवन बच्चे हैं। मोनिका जो है वो हर्ष के ठीक लेफ्ट में बैठी है, तो मैंने यहां लिखा है आपके पास ये मोनिका माइनस हो गई, हर्ष के ठीक लेफ्ट में बैठी है तो ठीक बाईं ओर लेफ्ट में, तो ये हर्ष हो गया तो ये प्लस हो गया, ठीक है भाई। हर्ष के ठीक लेफ्ट में बैठी है मोनिका, हर्ष के ठीक लेफ्ट में बैठी है, लेकिन सुशांत के निकट नहीं है बेटा। जो मोनिका है ना वो हर्ष के तो ठीक लेफ्ट में है और लेफ्ट की ओर है, लेकिन सुशांत के निकट नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि इसके बगल में यहां जो कोई बैठेगा ना वो सुशांत नहीं होगा बेटा, वो सुशांत नहीं होगा। आगे क्या बोला है उसने कि आभा जो है वो पुनीत के ठीक राइट में है। अब हमें ये नहीं पता कि यहां कहां बैठेगी, तो आभा ये हो गई लड़की है, वो पुनीत के ठीक राइट में, तो पुनीत प्लस हो जाएगा। लेकिन किसी एक कोने पर नहीं बैठी, किसी एक कोने पर नहीं बैठी है बेटा, कौन? आभा। आभा जो है आपकी ये कोने पर नहीं है, तो कोने पर नहीं इसका मतलब कि और कोई भी आएगा, ठीक है, बीच में आ जाएगी ये। उसके बाद आगे क्या है कि हर्ष जो है, हर्ष और पुनीत जो है राजी के नेबर हैं। ये हर्ष ये रहा, हर्ष और पुनीत की बात कर रहा है, तो बेटा हर्ष ये रहा और हमारे पास ये पुनीत आ जाएगा, ये रहा। हर्ष और पुनीत किसके नेबर हैं? वो बोलेंगे राजी के नेबर है। तो बेटा यहां अपने पास ये राजी हो जाएगी, ये नेबर आ गया, पड़ोसी आ गया, ठीक है। कौन पड़ोसी है? आप बोलोगे कि सर हमारे पास जो हर्ष है, हर्ष पुनीत और राजी, राजी के पड़ोसी हैं, तो हर्ष ये रहा, ओके, हर्ष ये है, तो ये हमारे पास पुनीत और राज, हमारे पास उसने क्या बोला कि आभा पुनित के ठीक लेफ्ट में, तो आभा पुनित के ठीक लेफ्ट में हो गई। अच्छा, पुनित के ठीक राइट में, सॉरी, लेकिन किसी एक कोने पर नहीं, इसका मतलब कि कोने पर नहीं आएगी। अगली लाइन में क्या बोला है, जो हर्ष है ना, ये हर्ष ये रहा बेटा, हर्ष है जो, हर्ष और पुनित राजी के पड़ोसी हैं। हाँ, हर्ष और पुनित ये रहा, राजी के नेबर हो गए, पड़ोसी हो गए। पी से आगे यहां आभा चली जाएगी तो ये माइनस हो गई है, ठीक है भाई। अच्छा, एक दो तीन चार पांच छह, एक बंदा और बैठेगा साथ। क्यों? क्योंकि उसने बोला था कि आभा जो है वो बिल्कुल कॉर्नर पर नहीं है, इसका मतलब कि यहां सात वो यहां बैठ जाएगा। अब यहां पर अपने पास ये एस नहीं बैठा हुआ था, इसका मतलब कि यहां एस बैठ जाएगा और वो क्या है, लड़का है, वो लड़का है। अब ये जब एस यहां नहीं बैठा हुआ तो जो बच गया लड़का वो कौन बचा कि चार लड़कियां हो गई है, लड़का था पुनीत सुशांत, और पुनीत तो ये बैठ गया प्लस है, सुशांत ये हो गया, और अपने पास हर्ष थे, तो लड़के तीन हो गए, लड़कियां चार हैं। अब लड़कियां चार है तो सुन लो भाई, यहां पर एक दो तीन चार पांच छह सात बच्चे होने चाहिए थे। अब सात में सबसे पहले ये पूछ लो कि पूछा क्या इसने कि अंतिम में राइट कॉर्नर पर कौन बैठा हुआ है, तो अंतिम में राइट कॉर्नर पर हमारे पास वहां साफ साफ दिख रहा है बेटा कि हमारे पास कौन बैठा है, आप बोलोगे एस, लेकिन एक लड़की और है, एक लड़की और है, और लड़की छठी से सातवीं बैठाओगे तो इधर लड़की को बिठाएंगे तो यहां लड़की दो आ जाएगी, और जबकि हमसे यह बोला गया है कि सिंगल लड़की होगी, इसका मतलब कि एक लड़की को यहां बिठा देते हैं और यहां लड़की कौन बच गई है, तो आप बोलोगे प्रीति बच गई है, तो प्रीति लड़की आ गई है। समझ में आया वो? अंतिम दाएं छोर पर कौन बैठा है, तो यहां पर अपने पास आ जाएगी बेटा ये प्रीति, तो ये किसमें दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। आई बात समझ में? कैसे बोला था, कैसे समझा रहे थे कि जैसे जैसे उसने लड़कों लड़कियों को बिठाया था कि एक लड़का एक लड़की है, एक लड़का एक लड़की है, तो हमने उनको अल्टरनेट ऐसे बिठा दिया। दूसरी बात, इसमें प्रीति का कहीं जिक्र नहीं था, ऐसी कोई सी लाइन नहीं थी जिसमें प्रीति के बारे में बोला गया हो, लेकिन फिर भी हमने उसको वहां किस अकॉर्डिंग बिठाया, क्योंकि सवाल ने बोला था कि एक भी लड़की के पास दूसरी लड़की नहीं है, तो यहां लड़की को अपन नहीं बिठा सकते थे। रीजन क्या था उसके पीछे, क्योंकि दो लड़कियां साथ हो जाती तो वहां लड़का उसके बगल में बैठ जाएंगी प्रीति। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बाद बेटा नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, तेरह। और तेरह वाले क्वेश्चन को देखोगे तो थर्टीन वाले सवाल में हमारे पास यहां दिया हुआ है कि थर्टी सिक्स, छत्तीस व्यक्ति एक पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं। ये एक सर्टेन वाला है बेटा, है ना। हम्म, उत्तर की ओर मुख करके बैठा है, जतिन हरीश और शोभन के ठीक बीच में ऐसे बोला है, हरीश और शोभन आपस में अपना स्थान बदल ले, ऐसे सवाल में दिया हुआ है। तो सबसे पहले क्या करोगे, देखो भाई यहां हमने जैसे जैसे क्वेश्चन ने बोला है वैसे वैसे अपन कर देते हैं कि जतिन है जो हरीश और शोभन के बीच में, तो बेटा ये हो गया जतिन, और ये हो गया हरीश और ये हो गया अपना पास शोभन, इनके ठीक मिड में बीच में बैठ गया। हरीश और शोभन आपस में अपना स्थान चेंज कर रहे हैं, तो चेंज करेंगे तो बेटा यहां हरीश आ जाएगा, यहां शोभन आ जाएगा। ये लो चेंज कर लियो। चेंज कर रहे हैं अपना स्थान बदलने के बाद हरीश जो है वो बाएं से लेफ्ट से दसवें पे आ जाता है, यानी कि यहां से, यहां से लेफ्ट से वो टेन नंबर दसवें नंबर पे आ रहा है बेटा, दसवें नंबर पे आ रहा है, ठीक है। और शोभन जो है वो राइट से तेरहवें पे आ जाता है, तो शोभन ये रहा, वो राइट से यहां से थर्टीन तेरहवें नंबर पे आ गया, ये लो तेरह नंबर आ गया, ठीक है भाई, ओके। तो दाएं छोर से जतिन का स्थान क्या है, तो आपको पूछा है कि बताइए कि राइट से दाएं छोर से जतिन का स्थान क्या होगा। जब मुझे इतना पता है कि उन्होंने सबसे पहले देखो क्या था, जतिन जो था वो हरीश और शोभन के ठीक मिड में था, जतिन हरीश और शोभन के ठीक मिड में हो गया, हरीश और शोभन आपने स्थान बदल लिया। अब बेटा ऐसा भी तो हो सकता था कि जतिन को पहले मैंने इधर बिठाया, हरीश इधर था, शोभन इधर था, जतिन और इसने चेंज किया तो यहां हरीश आ गया, यहां शोभन आ गया, और शोभन का यहां से बेटा दसवां स्थान है और हरीश का यहां से यहां तक तेरहवां है। तो अब बनेगा ये सवाल ऐसे। अब यहां हमारे पास हमने जब इसको बैठाया ऐसे इंटरचेंज कर दिया, और इंटरचेंज करने के बाद आपने देख लिया कि ये हरीश का तेरहवां आ गया। किसका पूछा है, जतिन का। अब बेटा जब जतिन का पूछा है कि किससे पूछा है, राइट से पूछा है, और राइट से पूछा है तो हमारे पास ये तेरह हो गया, और उसने बोला था कि वो दसवां हो गया। तो बीच में पूछा है किसका, जतिन का, कि सर यहां जो हमारे पास जतिन है उसका जतिन का स्थान कहां से, राइट से। अब राइट से कितना होगा, ये तेरह है और ये दस है, तो थर्टीन प्लस में टेन करो, थर्टीन प्लस में टेन करोगे तो आप बोलोगे सर ट्वेंटी थ्री हुआ, तेईस हुआ, कितना हुआ तेईस। अब हमारे पास ये थर्टी थ्री हो गया। अब ट्वेंटी तेरह और सात की अगर बात करें, तेरह और दस तो अपने पास तेईस हो गया। लेकिन दोनों में अगर अपन अंतर देखें कि सर तेईस वहां है और थर्टी सिक्स वे था, छत्तीस था, तो छत्तीस में से अगर तेईस भी माइनस करोगे ना कि हमारे पास छत्तीस में से माइनस तेईस कर देंगे तो सात और छह तेरह आएंगे, थर्टीन, जो कि थर्टीन तो हमारे पास ये है, थर्टीन तो हमारे पास दिया हुआ है कि सर एक माइनस करेंगे तो इससे कोई मतलब नहीं है। दोबारा एक बार देखेंगे कि हमारे पास छत्तीस व्यक्ति थे कि जतिन जो है वो हरीश और शोभन के ठीक बीच में था, ये जतिन हो गया, ये हरीश हो गया और बेटा ये शोभन हो गया। हरीश और शोभन आपस में अपने स्थान बदलते हैं तो हरीश इधर आ गया और शोभन हमारे पास इधर आ गया। स्थान बदलने के बाद हरीश लेफ्ट से दसवें स्थान पर है, तो बेटा ये हमारे पास लेफ्ट से दसवें इधर करेंगे। और हमारे पास दूसरा कौन सा था कि सर यहाँ शोभन था राइट से, शोभन जो था वो राइट से तेरहवें पर था। तो बेटा अगर इसको आपस में करेंगे तो ये क्रॉस हो रहा है, क्रॉस का मतलब ऐसे तो जाएगा ही नहीं, ये बिल्कुल ऐसे ही रहेगा, और ऐसे रहेगा तो ये लेफ्ट से दसवां हुआ और ये राइट से कितना हुआ कि तेरहवां हुआ। तो दाएं छोर से जतिन का पूछा है तो आप सोचोगे कि सर तेरह तो ये हो गया, और दसवां ये हो गया, बीच में बैठा है। टोटल थर्टी सिक्स थे, छत्तीस, ठीक है भाई। तेरह और दस को जोड़ो, आप बोलोगे सर तेईस हो गया। अब जो जे है, अगर ये बीचों बीच बैठा हुआ है, इसका मतलब कि इनके बीच में कोई इवन नंबर नहीं, ओड नंबर होंगे। तो हमने जैसे अभी माइनस किया था कि 36 में से जब मैंने माइनस किया था 23, तो बेटा सात और छह तेरह आए थे। कितने आए थे अपने पास? तेरह। तेरह का मतलब है कि छह इधर छोड़ेंगे और छह इधर छोड़ेंगे और एक बीच में रहेगा। तो तेरह और छह, थर्टीन प्लस में छह प्लस में एक, तो ये हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी, बीस। इसका मतलब बीस आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए में। ये राइट आंसर है। समझ में आया कैसे हुआ सवाल? थोड़े से तीन बंदे बैठे थे लेकिन टोटल छत्तीस बंदे हैं। तीन बंदों के बारे में पता है, टोटल छत्तीस बंदे हैं। तो इसको एक बार दोबारा रिपीट कर देता हूं कैसा हुआ था कि ये हमारे पास कौन था बेटा, ये हमारे पास था जतिन, ये हो गया। हरीश और सोवन के बीच में बैठा था तो हरीश ये रहा, सोवन ये रहा, दोनों को इंटरचेंज किया, इंटरचेंज किया तो यहां हरीश आएगा और ये अपने, सॉरी ये अपने पास शोवन आएगा और ये हरीश आ गया, बीच में जतिन बैठा हुआ है। उसके बाद सोवन का देखा कि यहां से दसवां है और ये यहां से देखा कि बेटा ये तेरहवां हो गया। सबसे पहले दस और तेरह को जोड़ दीजिए, टेन प्लस में थर्टीन करेंगे तो ये हमारे पास आएगा ट्वेंटी थ्री, तेईस। और ये बीचों बीच था, इसका मतलब कि इसके और इसके बीच में ओड नंबर के लोग बैठे होंगे। तो टोटल में से छत्तीस में से तेईस माइनस कर दो, आप बोलोगे सर तेरह हो गए। तेरह का मतलब है जतिन के इधर छह बैठे हुए हैं, जतिन के इधर छह बैठे हुए हैं, तभी तो बीच में आएगा। और तेरह और छह को जोड़ा उन्नीस और एक जतिन खुद है तो बीस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा था? ए था, ए राइट आंसर है। तेरह के बाद नेक्स्ट चौदह, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करोगे चौदह की, तो यहां अपने पास दिया हुआ है कि सर सेवन व्यक्ति हैं, सात मेंबर और सात व्यक्ति दिए हुए हैं P Q R S T U V. एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर फेस करके खड़े हैं, एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर फेस करके खड़े हैं, तो इसका मतलब कि यहां सबसे पहले देखेंगे नॉर्थ में खड़े हैं। यू के राइट में मात्र ओनली दो बंदे बैठे हैं। क्या बोला है उसने कि ये यू हो गया, यू के राइट में दो बंदे, एक और ये दो। आगे क्या बोला उसने, आर जो है वो लेफ्ट से मात्र दो व्यक्ति बैठे बेटा, आर के लेफ्ट में लेफ्ट की ओर ओनली दो बंदे बैठे हैं। टोटल बेटा कितने थे? सात। तो ये मैंने आर रखा, आर के लेफ्ट में केवल दो बंदे रख दिए, ये लो अलग है ये। आगे क्या है कि you and Q के मिड में दो व्यक्ति हैं, तो ये हमारे पास यू है और यू और क्यू के बीच में दो है, तो बेटा यू और क्यू के बीच में यू इधर रखा, क्यू इधर रखा, दो बंदे अगर मैं इधर रखता हूं तो देखते हैं कि क्या होगा। आगे हमारे पास है कि आर और वी के बीच में तीन है, आर और वी के बीच में तीन है, तो बेटा अगर मैं सुनो यू को इधर रखा, क्यू को इधर रखा, तो यू के बाद एक दो, अब हमारे पास टोटली सात थे तो एक दो तीन चार पांच छह सात हो जाएंगे। आर के इधर दो है तो मैंने इधर आर मान लिया, आर के इधर दो आ गए, ठीक है। उसने बोला आर और वी के बीच में तीन है तो बेटा आर ये रहा, एक दो तीन, तीन हो जाएंगे तो वी इधर बैठ जाएगा, बिल्कुल बैठ गया। आगे क्या बोला है, टी जो है वो यू के ठीक पास में बिल्कुल नहीं बैठा। कौन? टी जो है यू के पास नहीं बैठा, ना तो टी इधर आएगा ना टी इधर आएगा, इसका मतलब कि टी इस जगह आ जाएगा। हो गया। आगे क्या बोला हुआ है कि एस यू के राइट में है, तो यू ये रहा, अब यू के राइट में कौन बैठ जाएगा, एस बैठ जाएगा। आगे एक जगह बच गई, एक बंदा बच गया, तो जो बंदा बच गया उसको बिठा दो। कौन बच रहा है भाई? क्वेश्चन में देख लेंगे कि यू के ठीक राइट में कौन बैठा है, यू के ठीक दाईं ओर कौन बैठा है। तो बेटा एस यू के दाएं था, क्वेश्चन ने खुद नहीं तो आंसर दे रखा है इधर कि एस जो है वो यू के ठीक राइट में बैठता है, और यहाँ यू के ठीक राइट में ही पूछा हुआ है, इमीडिएट राइट। तो बेटा सिंपल सी बात है, जो उसने बोला है वो दे दिया पहले ही, तो आंसर क्या आ जाएगा, एस आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ये राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पंद्रह। और पंद्रह वाले क्वेश्चन में आप देखेंगे कि सेवन व्यक्ति, सात व्यक्ति हैं, पी से लेकर P Q R S T U V जो भी है, सीधी लाइन में नॉर्थ की तरफ फेस है सबका। सबका जब उत्तर की ओर फेस है तो आपको पता है कि लाइन बनानी नहीं है बेटा, और लाइन नहीं बनानी तो उसने क्या बोला है कि यू के राइट में, यू के राइट में ओनली टू परसेंट, टू, दो बंदे हैं बेटा। तो यू ये हो गया, यू के राइट साइड यानी कि दाएं में दो बंदे हैं, तो फर्स्ट और सेकंड केवल ये दो बैठेंगे और कोई नहीं बैठेगा, इसका मतलब यू के इधर बैठेंगे अब सारे। आर है वो आर के लेफ्ट में भी केवल दो बंदे बता रहे हैं कि यहां हमारे पास जो आर हो गया बेटा, इस आर के लेफ्ट में भी दो बंदे हैं, तो ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ठीक है भाई। अच्छा आगे नेक्स्ट में क्या बोला है, नेक्स्ट में बोला है कि यू एंड क्यू के मिड में बेटा दो हैं, तो ये रहा आपका यू। उसने बोला यू और क्यू के, तो मैं अगर यू को यहां रखूंगा और क्यू को मैंने इधर रख दिया, तो यू और क्यू के बीच में ऐसे दो बंदे हो गए और ये अपने पास दो इधर कर दिए। अब ये जो आर है, आर के अगर मैं इसको आर को बेटा यहां और दो बंदे रखूं ना, टोटली हमारे पास सात थे, तो ये हो जाएंगे एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। इसका मतलब ये हो गया कि आर जो है ना, आर के इधर दो बंदे हैं, तो मैं आर को इधर बिठा सकता हूं। आर के इधर एक बंदा ये हो गया, एक ये हो गया, दो हो चुके हैं, और उसके बाद एक दो तीन चार पांच छह सात हो गए टोटल। अब आई बात समझ में, क्या बोला दोबारा सुन लो कि यू के राइट में ओनली टू है, तो यू ये रहा, यू के राइट में दो हो गए। उसके बाद आर के लेफ्ट में दो है तो आर के लेफ्ट में दो हो गए, और यू और क्यू के बीच में दो है तो ये दो रख दिया आपने, ठीक है। आगे क्या बोला हुआ है उसने कि आर और वी के मिड में मात्र ओनली तीन है बेटा। अब ऐसा ही क्वेश्चन पीछे वाला था, ऐसा ही क्वेश्चन अपने पास पीछे वाला था। हाँ, अब इसमें क्या बोला हुआ है?
Same question T U, same question है, चलो चेक कर लेंगे। इसमें हमारे पास क्या बोला है कि आर और वी के बीच में तीन है बेटा, तो आर और वी के बीच में तीन आएंगे तो एक दो तीन, तो यहां कौन आ जाएगा, वी आ जाएगा अपने पास। ओके, आगे नेक्स्ट में क्या है कि टी यू के ठीक पास में नहीं बैठा, तो टी यू के पास में नहीं तो यहां टी बैठ जाएगा, और उसके बाद एस यू के राइट में बैठा है बेटा, एस है यू के राइट में तो यहां एस आ गया। और क्वेश्चन ने क्या पूछा है कि बिल्कुल राइट में, बिल्कुल दाएं किनारे पर कौन बैठा है, तो दाएं किनारे पर कौन बैठा है, वी बैठा है, और वी हमारे पास ऑप्शन नंबर सी में है। क्वेश्चन सेम था पिछले वाला भी, लेकिन उसमें अलग पूछा था और इसमें अलग पूछ रहा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के बाद है सिक्सटीन, सोलह। सोलह में देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में हमारे पास दिया हुआ है कि ए बी सी डी से लेकर एच तक एक स्क्वायर वाली मेज है, एक टेबल है। तो वर्गाकार जो मेज है इसमें सबसे पहले बात करें तो यहां हमारे पास स्क्वायर वाली एक ये हो गई, ये एक हमारे पास स्क्वायर बन गया। और इस स्क्वायर की अगर बात करें इसमें क्या क्या बोला है, जैसा उसने बोला है बस वैसे हमें इसको सॉल्व करना है। स्क्वायर वाली मेज में आप देखोगे तो सबसे पहले देखा कि यहां पे आठ थे बेटा, आठ है और आठ के आठ वर्गाकार मेज के चार और मेज के केंद्र के सेंटर में सबका फेस है और उनमें से कुछ कोने पर बैठे हैं जबकि कुछ भुजाओं के बीच में बैठे हैं। अब आठ का मतलब ये हो गया कि हमारे पास चार तो बैठे हैं कॉर्नर पे और चार बैठे हैं अपने पास मान लीजिए साइड पे भुजाओं पे, लेकिन अभी अपन मान रहे हैं इस चीज को, हो सकता है कि उसके अकॉर्डिंग तो कुछ और ही बोल रहा हो, लेकिन हमने ये ऐसा माना। ठीक है, क्वेश्चन में क्या बोला है, क्वेश्चन बोला है जबकि कुछ साइड में भुजाओं के केंद्र ठीक सेंटर की ओर फेस करके बैठे हैं। सवाल की शुरुआत होती है यहां से कि यानी कि हमें यहां से स्टार्ट करना है। क्या बोला है कि जी एफ के राइट में सेकंड नंबर पे है, सबसे नीचे शुरू कर दो। उसने क्या बोला, जी एफ के राइट में सेकंड नंबर पे, तो बेटा एफ के राइट में, तो एफ ये हो गया एफ के राइट में, और एफ के राइट में भी कितना कि एफ जी है जो एफ के दाएं दूसरे, तो एफ का फर्स्ट राइट सेकंड राइट, तो यहां कौन बैठ जाएगा, जी। समझ में आया, जी जो है वो एफ के सेकंड राइट में बैठ गया। आगे देखो अगली लाइन क्या है, बी ए के राइट में सेकंड नंबर पे है। अब यहां नहीं पता कि कहां बिठाना है, अलग रख लो इसको कि जो बी है वो ए के सेकंड राइट में, तो ए का फर्स्ट राइट और सेकंड राइट ऐसे एरो लगा दिया। अगली लाइन में क्या बोला है कि जो सी है वो एच के राइट में थर्ड नंबर पे बैठा है बेटा, सी है जो एच के राइट में थर्ड नंबर पे, अब एच का भी नहीं पता और एच का भी नहीं पता तो इसको भी अलग रखो कि जो सी हो गया वो एच के राइट में थर्ड, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। नेक्स्ट वाली लाइन में क्या है कि जो ई है ना वो एफ के राइट में थर्ड नंबर पे है, एफ ये रहा, एफ का first right second right third right, तो इसका मतलब यहां कौन आ जाएगा, इधर ई आ जाएगा। अब ई से रिलेटेड कोई लाइन है अभी नहीं है, आगे देख लो।
सी ए का नेबर नहीं है बेटा, सी जो है वो ए का नेबर नहीं है, ए का पड़ोसी नहीं है, ठीक बात है। अब हमारे पास देखो सबसे पहले जो ये एच और सी था कि एच के एच के थर्ड राइट में सी है। अब अगर मैं एच को इधर बिठाऊंगा तो आप बताइए एच ये हो गया, एच का first right, second right, third right, तो यहां कौन आ जाएगा? आप बोलोगे सी आ जाएगा। उसके बाद ए के सेकंड राइट में बी है बेटा, और ए के सेकंड राइट में बी है और सी ए का नेबर भी नहीं है। अब ये चीज काम की है क्या कि जब सी ए का नेबर भी नहीं है तो बेटा यहां तो ए बैठ ही नहीं सकता और ए इधर बैठ नहीं सकता, तो ए के राइट में सेकंड राइट में बी यहां कैसे आ सकता है? इसका मतलब ये हो गया कि सर हमारे पास जरूरी नहीं है कि एच और सी इधर आए। उसने क्या बोला था कि एच के थर्ड राइट में सी है, तो बेटा यहां हो सकता है कि एच हो, एच का ये अपने पास ये ये एच हो, एच का first right, second right, third right, तो यहां कौन आ जाएगा? सी आ जाएगा। और क्या बोला है उसने? उसने बोला था कि ए के थर्ड राइट में बी आएगा। अब ए के थर्ड राइट में बी आ जाएगा, ए और सी बराबर भी नहीं है, पड़ोसी भी नहीं है, तो बेटा पड़ोसी नहीं है तो इसको हम यहां उल्टा सीधा भी कर सकते हैं। क्या करेंगे कि एच को अपन बिठाएंगे यहां, एच, एच का first right, second right, third right, third right यहां हो जाएगा सी। अब सी के पड़ोस में ए नहीं है, कोई बात नहीं, ए के यहां पर आप चेक करोगे कि यहां ए का फर्स्ट राइट कौन हो गया? एच, और ए का सेकंड राइट कौन हो जाएगा? बी, तो यहां ए बैठ जाएगा, इधर बी बैठ जाएगा। बाकी और जो बचा, एक बंदा बच गया, उसको आप बीच में बिठा दीजिए। कौन हो हो गया? ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी बचा और डी को हमने बिठा दिया इधर। समझ में आया सवाल में कैसे हुआ कि जैसे जैसे उसने बोला था, हमने शुरू में एच को इधर बिठाया, इधर, और सी को इधर बिठाया था, इसका मतलब नेबर नहीं आ रहा था, पड़ोसी आ रहा था ए का। फिर आपने बिठा के देखा कि एच को मैंने इधर बिठाया और सी को मैंने इधर बिठा दिया। एच के राइट में थर्ड नंबर पे सी है, तो बेटा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड हो गया था। समझ में आ गई बातें? अब क्या पूछा है कि बी के राइट में सेकंड नंबर पे कौन है, तो बेटा ये बी है, बी का फर्स्ट राइट, सेकंड राइट, तो कौन आ जाएगा? सी आ जाएगा, जो हमारे पास किसमें दिया गया है? ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर समझ में आ गया सोलह, ऑप्शन नंबर बी में। जैसा जैसा सवाल बोलता है बस वैसे वैसे लाइन बनानी है। अगर कोई सवाल को क्वेश्चन में ऐसा लगता है कि जैसे हमारे पास ये कि सर मैंने जो अलग बिठाया था और जो कंडीशन थी वो पड़ोसी नहीं आ रहे थे, तो जमा जमा के देख सकते हो। समझ में आ गया? एक टेबल बनाई वर्गाकार, एक स्क्वायर वाली, उसके बाद सबसे नीचे से शुरू करते हैं। मैंने हर सवाल में बोला है कि सबसे नीचे से स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट कहीं से भी कर लो सवाल हो जाएगा, लेकिन यहां से सबसे नीचे से करेंगे। ठीक है भाई, आगे चलिए। नेक्स्ट वाले में क्या है कि हमारे पास सात बंदे दिए हुए हैं, सात व्यक्ति है, इसमें P Q R S T U V एक सीधी लाइन में है। अब सीधी लाइन में है तो लाइन बनानी नहीं है, और नहीं बनानी तो क्या बोला है कि यू के राइट और क्या है, ओनली दो बंदे बेटा। अब यहां हमारे पास क्या दिया हुआ है देखते हैं। हाँ ऐसा ही क्वेश्चन है वो सेम वाला। अब ऐसा क्वेश्चन नीचे से अलग बना रखा है बस। देखो कितनी बार पूछा हुआ है कि यू के राइट में दो बंदे हो गए तो दो बंदे ऐसे लिख लिए, उसके बाद आर के लेफ्ट में दो बंदे हैं तो हमने आर के लेफ्ट में दो बंदे ऐसे लिख लिए, उसके बाद क्यू, यू और क्यू के बीच में दो है तो बेटा ये यू हो गया और इधर क्यू हो गया, इसके बीच में दो कर दिए यहाँ पे, और यहां मैंने आर कर दिया, ये दो बंदे हो गए। ये तीसरी बार क्वेश्चन कर रहे हैं अपन ये वाला। उसके बाद क्या है कि हमारे पास आर और वी के बीच में तीन है, ठीक है, तो यहां हो जाएगा अपने पास आर और ये हो जाएगा वी, इसके बीच में तीन आ गया। टी यू के ठीक पास में नहीं बैठा है बेटा, तो इसका मतलब टी यहां बैठ जाएगा। एस यू के राइट में बैठा है तो ये एस हो गया, ये राइट में बैठ गया। उसके बाद क्या है आगे कि क्यू और वी के बीच में कितने बंदे बैठे हैं, तो ये क्यू हो गया, ये वी आ गया, तो एक दो तीन चार, चार बंदे बैठे हैं, चार हमारे पास दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी में, जो बिल्कुल राइट आंसर था। ये फास्ट फास्ट क्यों किया मैंने ये सवाल, क्योंकि दो बार पहले कर चुके, तीसरी बार था, बस सवाल में नीचे पूछने का लगता। नेक्स्ट वाला सवाल है, सेवन व्यक्ति सात व्यक्ति है, ए से लेकर जी तक है बेटा, एक मुख्य और बैठे हैं। सी के लेफ्ट में कितने हैं, ओनली दो बंदे हैं। उसने क्या बोला, सी के बाईं ओर दो है, तो ये सी हो गया, इसके लेफ्ट में दो, तो ये वन और ये टू, ठीक है भाई। अगली लाइन में क्या बोला है, ए एंड बी के मिड में बेटा क्या है, दो बंदे हैं, तो हमारे पास यहां मैंने अलग लिखा है इसको कि ए ये हो गया, बी ये हो गया, इसके मिड में बीच में दो व्यक्ति हो गए, दो बंदे बैठ गए। आगे लाइन में क्या है कि जो बी है ना वो ए के लेफ्ट में बाईं ओर बैठा है बेटा, बी जो है वो ए के लेफ्ट में बैठा है, इसका मतलब कि हमारे पास यहां कौन बैठेगा, बी बैठेगा, यहां कौन बैठेगा, ए बैठेगा, ठीक है। ई ए के ठीक पास में नहीं है, ई ए के ठीक पास राइट और समझते है बेटा, इसने क्या बोला, ई है जो ए के ठीक राइट में है, ई जो है ना वो ए के ठीक राइट में, तो ए ये रहा, ए के ठीक राइट इमीडिएट राइट यहां पर हो जाएगा कौन, ई। ओके, आगे क्या बोला, ओनली वन पर्सन, केवल एक व्यक्ति डी के राइट में बैठा है, एक व्यक्ति है जो केवल डी के राइट में बैठा है, इसका मतलब ये हो गया कि डी यहां पे आएगा और डी के राइट में एक बंदा इधर बैठ जाएगा। ये हमारे पास सी के इधर दो बंदे थे, याद रखना कि सी कहां बैठेगा। टोटल कितने थे, सात। अब अगर इसमें चेक करें कि टोटल कितने हो गए, तो sir one two three four five six seven, seven हो गए। अब सेवन हो गए तो ये वाली लाइन को कहां बिठाएंगे, अभी चेक करेंगे कहां पे आएगी ये, आगे लाइन पढ़नी पड़ेगी। एफ जो है वो बी के ठीक पास में नहीं बैठा। अब बेटा एफ जो है वो बी के पास नहीं बैठा, इसका मतलब यहां पे एफ नहीं आ सकता और एफ नहीं आएगा तो इधर आ जाएगा। टोटल सात बंदे थे, एक दो तीन चार पांच छह सात कंप्लीट हो चुके। अब सी से ये वाली लाइन सुनो कहां पे आएगी, क्या बोला था सुन लो दोबारा से, कि सी के लेफ्ट में, सी के बाईं ओर मात्र दो व्यक्ति बैठे हुए हैं। सी के लेफ्ट में दो बंदे थे, यहां बैठ गए। उसके बाद ए एंड बी के मिड में दो व्यक्ति बैठे हुए हैं, तो ए और बी के बीच में, तो ये ए है और ये बी है, इसके बीच में दो बंदे बैठे थे, जिसमें ये बोला था कि बी जो है ना वो ए के बाईं ओर है, ए के लेफ्ट में, बिल्कुल बैठा दिए।
ई ए के ठीक में क्या है, पास राइट में है, ए जो है, ई जो है वो ए के ठीक राइट में हो गया बिल्कुल। ओनली वन पर्सन, केवल एक बंदा डी के राइट में बैठ गया, तो ये डी है उसके राइट में यहां बिठा दिया। अब सी के इधर दो बंदे थे, अगर मैं डी और ई की बात करूं तो बेटा एक दो तीन चार पांच, अगर दो और ये सात ऐसे करूं तो डी के राइट में एक बंदा नहीं आ सकता, यानी कि वहीं रहेगा। उसके बाद एफ है जो बी के ठीक में पास में बैठा हुआ है, तो बेटा एफ बी के पास में नहीं बैठा हुआ, उसको हमने अलग कर दिया, सारी लाइन सेट हो चुकी। लेकिन जो ये वाली लाइन है क्या कि सी के लेफ्ट में, सी के बाईं ओर दो व्यक्ति बैठे हुए हैं।
चलिए इसको करके देखेंगे 18 वाले क्वेश्चन को अपन सबसे पहले यहाँ देखेंगे कि हमारे पास ए बी सी डी जो अपने पास ये लाइन दी गई है ना बेटा, इसमें सबसे पहले कि एक रो था, एक लाइन था, उसमें सेवन सात बंदे बैठे हुए हैं और सबका फेस नॉर्थ में, और जब सबका फेस नॉर्थ में यानी कि उत्तर की ओर है तो हम इनको आराम से सॉल्व कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था लाइन खींचनी नहीं होगी। <clears throat> सबसे पहले एक एक लाइन को पढ़ते जाइए और एक एक लाइन के कैसे सॉल्व करेंगे कि सी के लेफ्ट में, सी के बाईं और मात्र दो बंदे बैठे हुए हैं, तो आप क्या करोगे कि सी के लेफ्ट में, तो यहां लिखेंगे सबसे पहले सी, इसका लेफ्ट ये हो गया वन, ये हो गया टू। इसके ने ये बोला कि सी के लेफ्ट में ओनली केवल मात्र दो बंदे बैठे हुए, इसका मतलब है कि सी के इधर अब कोई भी नहीं बैठ सकता, मतलब दो के अलावा इधर, ठीक है। अच्छा आगे क्या बोला कि ए एंड बी के मिड में दो बंदे बैठे हुए हैं, तो बेटा ए एंड बी के मिड में दो है, तो इस चीज को अलग लिख लीजिए कि हमारे पास ए हो गया और ये बी हो गया, इनके मिड में, इनके बीच में दो बंदे बैठेंगे, अलग से रखा इसको। आगे लाइन में क्या बोला हुआ है कि जो बी है ना वो ए के लेफ्ट में बैठा हुआ है, इसका मतलब कि यहां पर ए की जगह बी आ जाएगा, बी की जगह ए आ जाएगा। इधर लिख लें क्या कि ए एंड बी के मिड में, तो बी ए के लेफ्ट में, तो यहां मैंने लिखा बी और यहां लिख दिया ए, और इनके बीच में दो बंदे हो गए, ये हो गया, ठीक है। अच्छा ये सी और ये वाला अलग लिखा हुआ है अभी। आगे उसने क्या बोला है कि ई जो है वो ए के ठीक जो है राइट में है, ए ई है जो ए के ठीक राइट में, तो ए ये रहा, ए के ठीक इमीडिएट राइट में यहां हो जाएगा, ठीक दायां कौन ई हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगली लाइन में क्या है कि ओनली यानी कि केवल एकमात्र एक बंदा है जो डी के राइट साइड बैठा है। उसने ये बोला कि जो एक ही बंदा है जो केवल है जो डी के राइट बैठा है, इसका मतलब है कि हमारे पास डी के राइट में एक बंदा आएगा, तो यहां डी आ जाएगा और डी के राइट में एक बंदा को इधर आ जाएगा, ठीक है। इसको मैं इधर लिख लेता हूं जिससे आपको दिख जाए कि ये मैंने रखा बी, ये खाली जगह दो हो गई, फिर ए था, उसके बाद ये ई था और ये डी था, और डी की जगह एक ये खाली हो गई, तो ये मैंने इसको हटा दिया। उसने क्या बोला था कि एक बंदा जो केवल है वो डी के राइट साइड है, तो डी के राइट साइड बैठ गया। अगली लाइन में क्या है कि एफ है जो बी के ठीक में पास में बिल्कुल नहीं बैठा हुआ है। उसने क्या बोला कि एफ जो है वो बी के बिल्कुल पास नहीं बैठा हुआ। अब बेटा एफ जो है वो अगर बी के पास नहीं बैठा हुआ तो इसका मतलब या तो बैठ सकता है कि हमारे पास यहां,
और या बैठ सकता है, इधर बैठ सकता है। अच्छा, उसने क्या बोला था? उसने ये बोला था कि हमारे पास ये वाले जो लाइन थी सी के लेफ्ट में दो बंदे हैं, अगर मैं एफ को इधर बिठाऊंगा तो बेटा सी की जगह कहां बची? आप बोलोगे यहां, तो सी को यहां बिठाएंगे तो यहां तो कई बंदे आ गए, और एफ के लिए जगह खाली अभी कौन सी, कि एफ को आप इधर भी बिठा सकते हो और एफ को आप इधर भी बिठा सकते हो। तो मैंने अगर एफ को इधर बिठाया, क्यों? क्योंकि एफ बी के पास नहीं बैठेगा, तो बी के पास नहीं बैठेगा, या तो इधर एफ बैठ सकता था या इधर बैठ सकता था, यहां बिठा दिया। अगर यहां बिठाते हैं तो वो वाली जो लाइन है ना सी के लेफ्ट में दो बंदे हैं तो वो नहीं हो पाती। इसका मतलब कि यहां कौन आ जाएगा? सी, और सी के इधर दो बंदे हो जाएंगे, एक तो बी हो गया और एक जो बचा हुआ है ए बी सी, तो सी आ जाएगा यहां पर अपने पास, सी आ गया, सी के बाद डी, डी के बाद ई, ई एफ के बाद जी आ जाएगा। ठीक है, सात बंदे हो गए। समझ में आई बात है कि हमारे पास जो एफ था वो इधर बैठ सकता था या इधर बैठ सकता था, इधर इसलिए नहीं बिठाया क्योंकि सी के इधर लेफ्ट में दो बंदे थे, और अगर सी को यहां नहीं बिठाते यहां बिठाते तो सी के लेफ्ट में कई बंदे हो जाते। इसका मतलब कि ये क्वेश्चन ऐसे सेट हो गया। क्या पूछा है कि एफ और बी के मिड में कितने बंदे बैठे हुए हैं, तो एफ ये रहा और बी ये रहा, एफ और बी के बीच में कितने बंदे बैठे हुए हैं, एफ और किसके बीच में, बी के बीच में। अब बी और एफ ओ के बीच में देखोगे एक दो तीन चार पांच बैठे हुए हैं सर, फाइव। अब फाइव हमारे पास देखोगे कि सर एफ और बी के बीच में पूछा है, ई और बी के बीच में पूछा है, सॉरी एफ और बी नहीं, ई और बी के बीच में। तो ई और बी के बीच में पूछा है तो वन टू थ्री, तो बेटा यहाँ थ्री आ जाएगा। थ्री हमारे पास दिया हुआ है किसमें, ऑप्शन नंबर डी में। किसके बीच में पूछा था, ई और बी के बीच में, तो ये थ्री आ जाएगा जो हमारे पास ऑप्शन नंबर डी में राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर एटीन के बाद नेक्स्ट चलते हैं नाइनटीन, उन्नीसवां। उन्नीसवें में देखोगे कि हमारे पास छह बंदे हैं, छह व्यक्ति है जो समांतर दो लाइनों में आमने सामने ऐसे खड़े हुए हैं और आसन भुजाओं के बाद बीच समान दूरी है, ठीक है, उससे कोई लेना देना नहीं है। अब तीन तीन बंदे बैठे हुए तो आप ऐसे बना लो जो वन, ये हो गया टू, ये हो गया थ्री, उसके बाद नीचे बनाओगे वन, ये हो गया टू अपने पास, ठीक है, और ये हो जाएगा हमारे पास थ्री। तीन तीन बंदे बैठ गए छह। एक एक लाइन को पढ़ो आराम से। उसने क्या बोला कि अपने पास एस टी यू ए की साउथ की तरफ फेस करके बैठे हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि ऊपर की साइड जो आएंगे ना वो एस आएगा, टी आएगा और यू आएगा, ये ऊपर बैठेंगे। उसके बाद एक्स वाई जेड कहाँ है, नॉर्थ में, इसका मतलब नीचे वाली लाइन में कौन आएगा, एक्स आएगा, वाई आएगा और कौन आ जाएगा, जेड आ जाएगा, ये नीचे वाली लाइन में बैठे हुए हैं। अच्छा, आगे क्या बोला उसने, आगे बोला है कि बेटा यहां पर सबसे पहले जेड जो है, जेड के बारे में बोला, एक ही पंक्ति में उतर के और बैठा हुआ, ठीक है। यू जो है, यू जो है वो उनकी अपनी जो भी लाइन है उसमें बिल्कुल राइट में, राइट एंड पर बैठा हुआ है। अब आपको पता है यू ऊपर बैठेगा, यू अपनी लाइन के राइट एंड पर बैठने का मतलब है जब इनका फेस नीचे साउथ में है तो इनका राइट ऐसे हो जाएगा, ये वाला राइट, और ये वाला क्या होगा, लेफ्ट। तो यू राइट में बैठा है तो इसका मतलब है कि हमारे पास यहां बैठ जाएगा कौन, यू बैठ गया, ठीक है, यू बिल्कुल राइट में बैठ गया। उसके बाद आगे क्या बोला उसने, उसने बोला कि और एक्स के अपोजिट में बैठा हुआ है, इसका मतलब कि एक्स के विपरीत बैठेगा तो यहां एक्स बैठ जाएगा, एक्स के विपरीत आ गया।
अगली लाइन में है कि सर टी यू का नेबर है, टी यू का पड़ोसी है। अब टी यू का नेबर है, इसका मतलब कि यहां ऊपर बैठ गया, टी यू का नेबर हो गया, पड़ोसी हो गया, और जेड के अपोजिट में बैठा हुआ है, तो यहां पर कौन हो जाएगा, जेड हो जाएगा, जेड के अपोजिट बैठ गया, बिल्कुल सिंपल था। अब उसने सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लिया, आपको पता है यहां तो कौन बच गया जो बैठेगा, एस बच गया, यहां कौन बच गया, वाई बच गया, तो ये वाई रख दिया। पूछा क्या है क्वेश्चन ने, क्वेश्चन ने पूछा है कि हमारे पास नॉर्थ की ओर फेस करके उत्तर की ओर मुंह करके अंतिम राइट छोर पर कौन बैठा है। तो बेटा राइट में नॉर्थ में फेस ऐसे है और बिल्कुल राइट में कौन बैठा हुआ है, वाई, और वाई हमारे पास दिया हुआ है किसमें, ऑप्शन नंबर बी में, तो ये ऑप्शन नंबर बी है जो ये राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं 20। अब 20 वाले 20 वाले में देखो सबसे पहले क्या बोल रहा है वो, 20 वाले 20 वाले में बोल रहा है कि ये भी आपने पास दो समांतर सेम सेम लाइन बैठे हुए हैं, तो और कितने हैं, 6, तो आप 20 के 3 3 बना लो, 1 ये हो गया 2 और ये हो गया हमारे पास 3, नीचे भी बनाओगे तो ये 1 हो गया, ये 2 हो गया और ये 3 हो गया, हो गया 3 3 6 हो गए। उसके बाद क्या बोला है सुनो भाई इसके बारे में, तीन तीन करके बैठे हैं, 5 6 7 8। अच्छा इनका फेस कहाँ है, 8 बंदे बेटा, 8, और अगर 8 बंदे तो एक एक और बना लीजिए, तो ये 8 बंदा हो गया और ये हो गया। वैसे बनाना नहीं था, 3 का ही बनाना होता है, 8 में नहीं बनाना, बट फिर भी अपन ने यहाँ बना लिए, चलो ठीक है। अब हमारे पास यहाँ जो जो बोला है उसने क्या बोला कि 1 से 4 तक जो है उनका तो फेस नॉर्थ में है, ठीक है, और 5 से लेकर 8 तक उनका साउथ में। इसका मतलब है कि 5 से लेकर 8 तक तो ये तो ऊपर बैठेंगे, और उसके बाद 1 से लेकर 4 तक ये नीचे की साइड बैठेंगे, नॉर्थ की साइड फेस है इनका उत्तर की ओर। अब उसने क्या बोला है कि 4 एंड 2 जो है वो अपनी अपनी लाइन में के छोर पर एंड पर नहीं बैठे हुए हैं। उसने देखो क्या बोला, ये लाइन बोली है कि जो 4 और 2 है ना, अब 4 इसमें 2 इसमें, ये कॉर्नर पर नहीं बैठेंगे, बिल्कुल कॉर्नर पर नहीं बैठेंगे। अच्छा कॉर्नर पे अगर नहीं बैठेंगे तो हमारे पास कॉर्नर पे अगर नहीं बैठेंगे तो सबसे पहले आप इसमें 5 और 8 की बात ऊपर हो गई, ये 4 1 4 नीचे हो गई। उसने क्या बोला था कि 4 और 2 अपनी लाइन के अंतिम लास्ट में किसी भी कॉर्नर पर नहीं बैठे हुए। इसका मतलब क्या हुआ कि 4 और 2 हमारे पास देखना कि ऊपर वाली लाइन में तो क्या है, ये 4 2 नीचे आएगा, तो 4 और 2 ना तो इधर आएंगे, ठीक है, याद रखना 4 और 2 ना इधर आएंगे, तो आपस में यहां दोनों जगह किसी भी जगह आ सकते हैं। तो दोनों जगह में से अपने पास अगर अपन चेक करें तो यहां एक को रख देते हैं, ठीक है, तो या तो मैंने यहां रखा 2 और दूसरा कलर ले लेता हूं जिससे आपको दिखाई दे, ये 2 हो गया, और या इधर रख दिया मैंने 2 या 4 रख देते हैं, ठीक है। अच्छा आपस में इंटरचेंज भी हो सकते हैं। नेक्स्ट लाइन में, अगली लाइन में क्या बोली है, अगली लाइन में बोला है कि सर इसने 7 जो है वो अपनी लाइन के, अपनी पंक्ति के बिल्कुल राइट छोर पर बैठा है। अब 7 कहां बैठेगा, ऊपर, और 7 ऊपर बैठेगा राइट में, इधर राइट, ये राइट हो जाएगा उसका। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन के मतलब लाइन क्या बोली है, आगे बोला है कि एंड 1 के अपोजिट है, एक के विपरीत है। इसका मतलब क्या हो गया कि हमारे पास यहां जो बैठा है ना ये 1 बैठेगा बेटा, ये कौन बैठेगा, 1, क्योंकि 1 के अपोजिट 7 हो गया।
आगे उसने क्या बोला है कि थ्री जो है वो एट के अपोजिट है। अब थ्री जो है वो एट के अपोजिट वन हो गया। अब यहां टू और फोर, यहां थ्री तो नहीं बैठ सकता, इसका मतलब थ्री तो यहीं बैठेगा और ये हो गया हमारे पास थ्री और ये अपोजिट बैठा हुआ है किसके, एट के, ऐसा हो गया। अब हमारे पास क्वेश्चन में ज्यादा चीजें नहीं दी गई है। अब टू और फोर का भी आपस में इंटरचेंज हो सकता है, कंफर्म केवल सेवन का है, एट का है, थ्री का है और वन का है, बीच बीच वालों का नहीं पता अभी तक तो। अच्छा ले क्या पूछा है कि साउथ की ओर फेस करके, दक्षिण की ओर फेस करके जो लेफ्ट से अंतिम बाएं छोर पर कौन बैठा है? बेटा यहां लेफ्ट में ऐसे फेस करके लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, एट बैठा हुआ है। और एट हमारे पास किस ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। समझ में आया? क्वेश्चन इतना बड़ा दिया हुआ था लेकिन आंसर इतना छोटा सा पूछा हुआ है, तो ये हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी का आंसर। नेक्स्ट ट्वेंटी वन, इक्कीसवां, इसमें सिक्स स्टूडेंट्स हैं और एक अपने पास सर्किल वाले में एक वर्ताकार मेज में फेस अंदर की ओर, साइड की ओर, सेंटर की ओर फेस करके बैठे हुए हैं। तो सबसे पहले क्या करोगे इसमें कि हमारे पास यहाँ इसमें एक अपन वो बना लेते हैं सर्कल, और सर्कल की बात करें तो अपने पास ये सर्कल बन गया, ठीक है। इस सर्कल में आप चेक करोगे कि हमारे पास छह बंदे थे तो छह का मार्क कर लो, ये वन, ये टू, ये थ्री, फोर, फाइव और ये सिक्स। सबका फेस सेंटर की ओर है तो ऐसे मैंने सबका फेस सेंटर में यहां पर ऐसे बना दिया, ठीक है। अच्छा उसके बाद क्या पूछा इसने और कौन कौन बंदे हैं कि सोनल है, लावण्या के राइट में बैठा हुआ है सेकंड नंबर पे। मैंने बताया था सर्किल वाले क्वेश्चन में सबसे नीचे से शुरू करेंगे तो सोनल जो है वो लावण्या, तो ये अपने पास मान लीजिए लावण्या हो गया आपका, ये हो गया, ठीक है। ये लावण्या के राइट में सेकंड राइट में बैठा हुआ है, तो फर्स्ट ये हो गया, सेकंड ये हो गया, तो यहां आ जाएगा हमारे पास सोनल, ठीक है। अच्छा आगे है कि राणा जो है वो सोनल के राइट में सेकंड नंबर पे है, तो सोनल का राइट फर्स्ट में ये हो गया, सेकंड ये हो गया, तो ये हमारे पास राणा हो जाएगा, तो ये राणा लिख दिया सेकंड नंबर पे। करिश्मा राणा के भी राइट में है, कितने, थर्ड नंबर पे, तो राणा का थर्ड राइट, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो ये हमारे पास हो जाएगी कौन आपकी, करिश्मा, ठीक है भाई। अच्छा आगे क्या बोला हुआ है कि मैरी जो है वो राणा और सोनल के दोनों की नेबर है। अब मेरी राणा और सोनल, राणा ये रहा, सोनल ये रहा, इसका मतलब मैरी इधर आ जाएगी, तो ये आ गई आपकी मैरी, और एक जो बंदा बच गया, जो भी बचा वो अपने पास यहां पे बैठ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन ने क्या पूछा, क्वेश्चन ने पूछा कुमारी के राइट में है ना, कुमारी के राइट और बगल में कौन बैठा हुआ है, दाईं और बगल में राइट में, तो बेटा एक कुमारी है, और इस कुमारी की बात करें तो कुमारी के राइट में कौन बैठा हुआ है, तो ये लावण्या बैठा हुआ है, लावण्या, और लावण्या हमारे पास दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है, तो हमारे पास ये डी राइट आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में कि क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें तो ऐसे सर्कल बनाना था, बना के जैसे जैसे बोला है वैसे वैसे लिख देंगे। 21 के बाद 22 है और ये एक सीधी पंक्ति में बैठे हुए हैं, यानी कि सीधी पंक्ति में जब बैठे हुए हैं तो ये कोई लाइन नहीं बनानी, जैसे जैसे सवाल ने बोला है वैसे वैसे सॉल्व कर देंगे। कि यहां हमारे पास बोला ए से लेकर जी तक एक बंदे बैठे हुए सेवन, सी के लेफ्ट में ओनली टू बंदे हैं, तो यहां मैंने लिखा सी।
इसके लेफ्ट में टू बंदे केवल बोल रहा है तो एक और दो। अब इसके मतलब सी के इधर और ज्यादा बंदे नहीं बैठ सकते। अगली लाइन में क्या बोला है कि ए एंड बी के मध्य में दो बंदे बैठे हुए हैं और बी ए के लेफ्ट की साइड है, तो मैंने यहां लिख दिया बी और बी ए के लेफ्ट की साइड हो गया और इनके बीच में दो बंदे बैठ गए। ऐसा ही सवाल हम कर चुके हैं। अच्छा आगे उसने क्या बोला, ई है जो ए के ठीक अपने पास राइट में है, इमीडिएट राइट, तो ए का राइट ये हो जाएगा, तो यहां कौन आएगा, ई, ए के राइट में हो गया। और उसने क्या बोला कि ओनली वन पर्सन, केवल एक बंदा जो है वो डी के राइट में है, डी के दाईं ओर बैठा है। अब यहां डी के दाईं ओर एक बंदा बैठा है, इसका मतलब कि यहां कहीं डी बैठेगा और एक बंदा यहां कोई आएगा। उसके बाद देखो टोटल कितने थे, सेवन थे, सात, तो बेटा एक दो तीन चार पांच छह सात यही हो गए। इसका मतलब ये को उठा के आप इधर रखोगे, और इसने ये बोला था सी के लेफ्ट में केवल दो बंदे हैं, इसका मतलब कि यहां आ जाएगा सी, इसके लेफ्ट में दो बंदे ये हो गए। और आगे क्या बोला है कि एफ है जो बी के पास नहीं बैठा, इसका मतलब कि यहां कौन है, एफ नहीं आ सकता, एफ नहीं आएगा तो ये बेटा एफ इधर आ जाएगा। अब इस तरह कौन बचा, जी बचा, तो जी को ऐसे रख दिया। और उसने क्या बोला क्वेश्चन ने कि बताइए कि सेंटर में, केंद्र में कौन बैठा हुआ है, तो बेटा तीन इधर छोड़ दीजिए, थ्री इधर छोड़ दिया, तो कौन बचा, ए। इसका मतलब कि ए आ जाएगा हमारे पास, और ए हमारे पास कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में है, तो डी हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22 के बाद 23, तेईसवां। इस 23 वाले सवाल में देखोगे कि हमारे पास आठ बच्चे थे जो एक स्क्वायर वाली टेबल यानी कि वर्गाकार टेबल है उसके चारों ओर बैठे हुए हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने यहां पर स्क्वायर एक बना दिया, ठीक है, ये हमारे पास एक स्क्वायर का टेबल हो गई। उसका सभी का फेस क्या है, वर्गाकार खाने की मेज के चारों ओर केंद्र की ओर फेस करके बैठे हैं, उनमें से कुछ कोनों पर है जबकि कुछ मेज की भुजाओं पर है। अब ये नहीं दे रखा उसने कि हमारे पास कुछ कितने कहाँ पे के हैं, तो आप क्या करोगे, इसमें एक एक मान लो, ठीक है। कोनों का मतलब है कि हमारे पास एक एक कोने पर मान लेते हैं, ये लो एक एक बीच में मान लेते हैं सेंटर में, मतलब साइड पे भुजा पे, ऐसे मान लिया। अब हमसे क्या क्या क्वेश्चन ने पूछा है वो सुन लीजिए। क्वेश्चन ने क्या बोला है, जबकि मेज की भुजाओं के बीच में, ठीक है, वी है एक कोने पर बैठा है और आर किसी एक के मतलब किस भुजा के मध्य बैठा हुआ है। अब देखो वी जो कोने पर बैठा हुआ है, आप किसी भी कोने पे बिठा दो जिसमें आपका मन करे, लेकिन आप नीचे से शुरू कीजिए। तो यहां सबसे पहले इस वाले कोने की बात करेंगे, तो यहां मैंने बिठा दिया वी, कि वी एक कोने पर बैठ गया एंड are जो है किसी एक साइड पर बैठा है, भुजा पर बैठा है। अब पता नहीं आर कौन सी साइड पर बैठा है। आगे इसने क्या बोला, एस आर का नेबर है, एस आर का पड़ोसी है बेटा। अब एस आर का अगर नेबर है तो हमारे पास मान लीजिए मैंने एस अगर यहां बिठाया और ये आर का नेबर है तो आर यहां पे आएगा, ठीक है, अच्छा ओके। उसने क्या बोला आगे, आर किसी एक भुजा पर बैठा हुआ है, सॉरी, तो आर साइड पर बैठा हुआ है तो इसका मतलब आर यहां पे आएगा, और अगर एस नेबर है तो एस इधर मान लेते हैं, ठीक है, बदल भी सकता है।
क्यू जो है वो वी के राइट में तीसरे स्थान पर है। अब सुनो, यहां से पता लगेगा कि हमें आर जो वी है ना, ये वी था, वी का राइट में तीसरे स्थान, तो ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ये थर्ड आ गया, तो ये हमारे पास आ गया क्यू, वी के राइट में तीसरे स्थान पर। ओके, क्यू एंड एस के बीच में, क्यू और एस के बीच में ठीक दो बच्चे बैठे हैं। अब सुनो उसने क्या बोला कि क्यू और एस के बीच में दो बंदे बैठे हैं। अगर मैं एस को यहां बिठाऊं तो क्यू और एस के बीच में दो नहीं बैठ सकते, इसका मतलब कि आर और एस यहां नहीं बैठेगा, आर और एस कहीं पर यहां बैठेगा। और ये जो लाइन है ना, क्यू और एस के बीच में दो बंदे, तो बेटा क्यू ये रहा, एक ये रहा, एक ये रहा, दो हट जाएंगे, इसका मतलब कि यहां बैठ जाएगा कौन, एस। क्यू और एस के बीच में दो हो गया, और एस का का नेबर कौन था, आर था। अब आर या तो इधर बैठेगा या इधर बैठेगा, याद रखना कहां बैठेगा, ठीक है। तीनों चीज कंफर्म हो गई, वी कंफर्म हो गया, क्यू कंफर्म हो गया, एस कंफर्म हो गया। आगे क्या बोला उसने कि टी जो है वो वी और पी दोनों का नेबर है, दोनों का पड़ोसी है। अब सुनो, टी जो है वी और पी का, अब हमारे पास वी तो ये रहा, अब वी ये है तो यहां एस बैठा हुआ है, इसका मतलब है कि यहां टी तो यहां नहीं बैठ सकता, तो यहां कौन बैठ जाएगा, टी। तो जो टी है वो वी और पी का पड़ोसी है, वो नेबर है या मतलब पड़ोसी है, तो वो यहां बैठ जाएगा पी आपका, यहां बैठ गया वी, ये आ गया टी, ठीक है। डब्ल्यू एस के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे है, एस ये रहा, एस का फर्स्ट लेफ्ट सेकंड लेफ्ट, तो यहां बैठ जाएगा कौन हमारे पास, डब्ल्यू। तो ये डब्ल्यू हो गया एस के बाएं दूसरे स्थान पर। इतने बात समझ में आ गई। आर जो बचा हुआ, तो आपने बोला कि सर आर या तो इधर आएगा या आर इधर आएगा। अब उसने एक चीज हमारे पास ये बोली थी कि एस आर का नेबर है, एस आर का पड़ोसी हो गया, और जो क्यू है ना वो वी के दाएं से तीसरे स्थान पर हो गया। और ये हमारे पास एक लाइन थी, आर किसी वी एक कोने पर बैठा है, आर किसी एक साइड में बैठा है, भुजा के मध्य बैठा है, और भुजा के मध्य या तो आर इधर आएगा या आर इधर आएगा। कंफर्म कैसे होगा कि एस आर का नेबर है। अब बेटा एस को अगर मैं यहां बिठाऊंगा, आर इधर तो भी पड़ोसी, आर इधर तो भी पड़ोसी, अभी नहीं पता लगा। क्यू वी के राइट में थर्ड नंबर पे हो गया, तो क्यू जो है वो वी के राइट में थर्ड पर हो गया। क्यू और एस के बीच में ठीक दो बंदे बैठे हुए, तो बेटा क्यू और एस के बीच में दो बच्चे बैठ गए। वी और पी दोनों के अपने पास निकटतम नेबर है, तो बेटा वी टी जो है ये टी हो गया, वी और पी का नेबर हो गया, पड़ोसी हो गया। डब्ल्यू जो है वो एस के लेफ्ट में दूसरे स्थान पर बैठ गया। आगे एक लाइन और बैठी हुई है, क्या यदि यू वी का नेबर नहीं है, उसने कहा कि u है जो v का नेबर नहीं है, इसका मतलब कि यहां u नहीं आएगा तो यहां कौन आएगा, u आ जाएगा, और जो आपका r बचा है ना वो r इधर आ जाएगा। ये लो कि हमारे पास अगली जो लाइन में लिखा हुआ था क्या था कि हमारे पास था u v का नेबर नहीं है, तो बेटा u यहां v के पास नहीं आएगा, u अलग बैठ जाएगा, r इधर बैठ जाएगा। कंफर्म हो गया। पूछा क्या है, पूछा है हमारे पास तो बताइए कि r कहां पे बैठा हुआ है, r की पोजीशन क्या है। R बैठा तो इधर है, ऑप्शन के हिसाब से बताना है। क्या बताना है, क्या u के लेफ्ट में फोर्थ नंबर पे है, तो u ये रहा, u का fourth, first second third fourth नहीं हो सकता, ए गलत है।
बी को चेक करो, third to the right of U, क्या यू के राइट में तीसरे स्थान पर है? तो यू का राइट में फर्स्ट, सेकंड राइट में, ये भी नहीं हो सकता, बी भी छोड़ दो इसको। सी है to the immediate left of W, क्या डब्ल्यू के ठीक लेफ्ट में, ये भी नहीं हो गया। अब डी ही बचा कि third to the right of W, W के थर्ड राइट में, तो डब्ल्यू ये रहा, इसका फर्स्ट राइट, सेकंड राइट और थर्ड राइट हो गया। इसका मतलब कि ये वाला सही है, कौन सा? ऑप्शन नंबर डी सही है। ठीक है भाई, ऑप्शन नंबर डी हमारे पास इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो ये हमारे पास क्वेश्चन हो गया कौन सा? 23। नेक्स्ट क्वेश्चन है 24, चौबीसवां। चौबीसवें वाले में आप बात करोगे कि यहां हमारे पास आठ बंदे दो समांतर लाइन में चार चार करके बैठे हुए हैं, यानी कि ऊपर नीचे बैठे हुए हैं। तो इसमें क्या करोगे कि हम यहां पर सिर्फ इतना बताएंगे कि इनका फेस नीचे है और इनका फेस ऊपर की साइड है। ठीक है, अच्छा उसने क्या बोला कि पंक्ति फर्स्ट में ऊपर वाली में जिनका जिनका फेस साउथ की ओर है उसमें बैठे हुए एल ओ वी ई। ओके, जो ऊपर की साइड बैठे हुए हैं उनका नाम और दे रखा है, उनका नाम है ये लव, एल ओ वी ई, ये ऊपर की साइड बैठे हुए हैं। नीचे की साइड में पी आई सी टी बैठा हुआ है, तो ये हो जाएगा पी आई सी और टी, ये नीचे बैठे हैं, फेस इनका नॉर्थ में। क्वेश्चन ने क्या बोला है? क्वेश्चन ने हमारे पास बोला है कि ऐसे देखो क्या कि सी जो है, जो सी नीचे बैठेगा ना, वो अपनी लाइन के पंक्ति के बिल्कुल लेफ्ट कॉर्नर पर है। इसका मतलब कि सी यहां बैठ जाएगा, तो सी बैठ गया इधर, ये हो गया बिल्कुल लेफ्ट कॉर्नर पे, इसके इधर कोई नहीं बैठेगा। इसका मतलब कि इसके चारों यहां बैठेंगे, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, ये थर्ड है बेटा, और ये हमारे पास हो जाएगा फोर्थ, ऐसे बैठेंगे। ठीक है, अच्छा आगे लाइन में क्या बोला है कि सी जो है लाइट बिल्कुल लेफ्ट में बैठा है। अच्छा ओके, पूरी लाइन पढ़ो बेटा। सी अपनी पंक्ति के, अपनी लाइन के बाएं छोर पर बैठे व्यक्ति के बगल में बैठा है। ओके, इसने बोला है कि सी जो है वो बिल्कुल लेफ्ट में बैठे वाले के बगल में यानी कि साइड में बैठा है, तो इसका मतलब यहां सी आएगा और यहां पे कोई और बंदा बैठा हुआ है और ओ के ठीक अपोजिट है। अब ओ के ठीक अपोजिट है तो इसका मतलब ये हो गया हमारे पास यहां पे कि इसके जस्ट सामने कौन आ जाएगा, ओ आ जाएगा। ठीक है, आगे क्या बोला उसने कि वी उनकी पंक्ति के अंतिम लेफ्ट छोर पर बैठा हुआ है और टी बिल्कुल टी के अपोजिट है। क्या बोला कि वी है ना, वी अपनी जो लाइन बैठी है ना वी वालों की, वी अपनी लाइन के बिल्कुल लेफ्ट कॉर्नर पर है। अब ए वी ऊपर बैठे हैं, इनका जब फेस इधर है तो लेफ्ट इधर आ जाएगा, तो यहां कौन बैठेगा, वी बैठ गया। ठीक है, और किसके सामने, टी के बिल्कुल अपोजिट है, इसका मतलब कि यहां नीचे की साइड कौन आ जाएगा, टी आ जाएगा, तो ये टी आ गया। आगे चेक करेंगे कि आगे लाइन में क्या बोला हुआ है कि ए जो है वो वी का नेबर है, पड़ोसी है, तो बेटा वी का नेबर यहां पे आ जाएगा कौन, ये हो गया ई। अब ऊपर में तो कौन बचा, एक एल बचा, और यहां आप सीधा एल इसको बिठा दीजिए। नीचे हमारे पास अभी दो बंदे बैठ रहे हैं और उसमें क्या बोला हुआ है, और पी के अपोजिट है कौन, उसने क्या बोला, एंड बाल आए ना, तो यानी कि ई की बात कर रहा है, और पी के अपोजिट में कौन है, तो ई आएगा, तो यहां पी बैठ जाएगा। कौन बचा इसमें, आई बचा, तो ये आई हमारे पास ऐसे हो गया। तो ये क्वेश्चन में अपने पास चार और चार आठ, ये ऐसे बैठ गए, ये बना दिया, ठीक है, जैसे बोला था। क्वेश्चन ने क्या बोला, उसने बोला कि नॉर्थ साइड की ओर बैठे हुए थे, उत्तर दिशा की ओर उन्मुख व्यक्तियों की पंक्ति के अंतिम बाएं छोर पर कौन बैठा हुआ है, यानी कि ऐसे जो नॉर्थ में फेस है ना, जिनका नॉर्थ में फेस है तो उसके एक्सट्रीम एंड पर यानी कि लेफ्ट एंड पर कौन है, तो आई बैठा हुआ है, और आई हमारे पास दिया हुआ है किसमें, ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो ये हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा, सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, पच्चीसवां। पच्चीसवें क्वेश्चन में देखोगे तो ये हमारे पास वही दो समांतर लाइन की बात कर रहा है, और समांतर लाइन में अपने पास दो चार चार बंदे हैं और वो नीचे कैसे साइड फेस करके बैठे हुए हैं। इसका मतलब चार ऐसे बैठेंगे, चार ऐसे बैठेंगे, टोटल आठ बैठ जाएंगे। क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में पी क्यू आर एस एक ही पंक्ति में साउथ की तरफ बैठे हुए हैं, यानी कि ऊपर जो बैठेंगे वो पी है, क्यू है, आर है और एस है। नीचे कौन बैठा हुआ है जो इसका फेस नॉर्थ में है, तो वो हो जाएगा एल, एम, एन और ओ, इनका फेस नॉर्थ में है। क्या बोला कि एल जो है वो बिल्कुल लेफ्ट में एक्स्ट्रा एंड पर बैठा हुआ है, एल तो नीचे आएगा, इसका मतलब कि यहां पर एल आ गया, इसके अलावा कोई नहीं बैठेगा, तो एक दो तीन ऐसे बंदे बैठेंगे यहाँ पे, एक दो तीन, ये चार हो गया। उसके बाद नेक्स्ट में लाइन में क्या बोला था अगले में कि एल पंक्ति के बिल्कुल लेफ्ट में है और एंड, एंड मतलब और, और उसका फेस are की ओर है, इसका मतलब कि यहां कौन बैठेगा, आप बोलोगे आर बैठ जाएगा, ठीक है, आर हो गया। आगे क्या बोला हुआ है, अच्छा, और उसका मुख आर की ओर है जो उसके ठीक अपोजिट बैठा हुआ है, ठीक है। अच्छा, आगे पी आर के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे बैठा हुआ है, पी आर के लेफ्ट में सेकंड नंबर पे, तो ये अपने पास पी क्यू आर थे ना, पी आर के लेफ्ट सेकंड नंबर पे, तो बेटा आर ही हो गया, आर का फर्स्ट लेफ्ट सेकंड लेफ्ट, इसका मतलब कि यहां बैठ जाएगा कौन, पी। पी जो है वो आर के सेकंड लेफ्ट में बैठा हुआ है, एंड ओ के अपोजिट है, एंड आया है तो किसके लिए आया, पी के लिए, तो यहां नीचे कौन आ जाएगा, ओ आ जाएगा, ठीक है। अगली लाइन में चेक करोगे कि एम है उनके पंक्ति में बिल्कुल राइट पर बैठा हुआ है, इसका मतलब एम नीचे बैठेगा तो एम ये हो गया राइट में, और किसके अपोजिट है, एस के ठीक अपोजिट है, इसका मतलब यहां कौन बैठ जाएगा, एस बैठ जाएगा। नीचे वाली लाइन में कौन बच रहा है, एन, तो ये एन आ जाएगा। ऊपर वाली में कौन बच रहा है, क्यू, तो ये क्यू आ जाएगा, ठीक है, ये पी था। क्या पूछा है क्वेश्चन ने कि क्यू के अपोजिट में कौन बैठा है, तो क्यू के अपोजिट में एन बैठा है, और यहां अपने पास एन आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी में, तो ये राइट करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25, 25 अपने पास कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद 26 से आगे के जो क्वेश्चन है अपन नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। गुड।